बच्चों welcome, जय CLC, myself Pradeep Takhar, team mathematics CLC Sikar. तो बच्चों आज अपन Math-Chem का जो अपना पेपर नंबर सिक्स है उसका बच्चों अपन डिस्कशन स्टार्ट कर रहे हैं। And chapter name is binomial theorem, class eleven का चैप्टर है बच्चों बाइनोमियल थ्योरम, ठीक है। और बेटा आपको जो पेपर का पैटर्न है वो अपने पास क्या है, अपने पास यहाँ पे दो सेक्शन है, section A and section D. Section A के अंदर बच्चों टोटल अपने पास 25 क्वेश्चंस हैं और यहाँ पे मार्किंग सिस्टम कैसे है बच्चों, plus four and minus one. And section D के अंदर बच्चों आपके पास पांच इंटीजर टाइप के क्वेश्चंस हैं, ठीक है, and marking will be plus four and zero, ठीक है। So let's start with the first problem. बेटा फर्स्ट क्वेश्चन अपने पास क्या दिया गया है, the number of the number of terms, ठीक है, in the expansion of this one, ठीक है। इसके प्रसार के अंदर बच्चों अपने को सिंपल है, पदों की संख्या बतानी है, ठीक है। तो यार आप जानते हो यहाँ पे कि सवाल के अंदर अपने पास क्या बेटा, आपको पता है ना कि बाइनोमियल एक्सपेंशन के अंदर जो नंबर ऑफ टर्म्स होती हैं वो क्या होता है, n plus one होता है। तो बच्चों यहाँ पे क्या देखो, इस जगह पे दस टर्म आने वाली बच्चों, यहाँ पे ना, यहाँ पे फर्स्ट में, यहाँ फर्स्ट के अंदर बच्चों दस टर्म आने वाली है। और यहाँ भी क्या बच्चों देखो, यहाँ भी क्या आपका दस टर्म आएंगे, ठीक है। उनमें से साफ साफ दिख रहा है कि यार यहाँ पे है ना one plus five root two x है, यहाँ पे one minus five root two x है, ठीक है ना। तो बच्चों यहाँ पे सीधी सी बात है, ऑब्वियस सी बात है कि ना जो आपकी और टर्म्स है they will be cancel out. तो यहाँ पे क्या बचेंगे, ओनली इवन टर्म बचेंगी। तो पांच यहां से बचेंगी, पांच यहां से बचेंगी, सो टोटल सॉरी पांच यहां से, मतलब यहां से बच्चों ना उसको टू कॉमन आ जाएगा, so total terms will be left with five, ठीक है। तो यहाँ पे प्रसार बच्चों पांच टर्म आने वाली है ना, तो पांच बच्चों यहाँ पे टर्म आएंगे, ठीक है। बी आर ओ टर्म कैंसिल हो जाएंगे और उसके बाद यहाँ पे क्या बचेगा, एक एक्स का है ना इवन बचेंगे यहाँ पे ना, एक्स का पावर जीरो, एक्स का पावर टू, एक्स का पावर फोर, एक्स पावर सिक्स, ठीक है। उसके बाद एक्स पावर एट वाले टर्म बचेंगे, ठीक है। बाकी सब यहाँ पे कैंसिल बच्चों हो जाएंगे, ठीक है। Okay, so next one, next one बच्चों अपने पास क्या है, next one question number second, if the rth term in the expansion of x by three minus two by x square whole power ten contains x power four then r is equal to, ठीक है। मतलब बेटा इसके प्रसार के अंदर है ना जो आरवा पद है वो x power चार रखता है, ठीक है। तो उसके साथ आपको बच्चों r का वैल्यू निकालना है, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है अपन क्या करेंगे, इसको जनरल टर्म से स्टार्ट कर लेंगे। तो अपने पास बच्चों टी आर प्लस वन है ना, इसका T R plus one term क्या आएगा देखिएगा, Ten C R x by three whole power ten minus r into minus two upon x square power r, ठीक है। सो बच्चों यहां पे मैं इसका आर प्लस वन जो टर्म आ रहा है ना बच्चों उसको मैं लिख रहा हूं। It will be ten C R x by three whole power ten minus r into minus two by x square and इसका पावर बच्चों आर बनने वाला है, ठीक है। अब मैं यहां से क्या करूंगा, उसने बोला अपने को कंटेन्स एक्स पावर फोर, तो यहां से क्या करेंगे बच्चों हम लोग एक्स का पावर फोर निकाल लेंगे, है ना, एक्स का पावर बच्चों एक्स की पावर कंप्लीट यहां से काउंट कर लेंगे और उस पावर को बच्चों क्या कर दूंगा मैं चार के बराबर कर दूंगा और वहां से आर निकाल लेंगे यार, सीधी सी बात है। ये आर प्लस वन पद है, तो यहां से बच्चों आप जानते हो कि आपका आरथ पद क्या क्या बोलो बेटा, टी आर will be क्या क्या बोलो बेटा, ten C R minus one into x by three, okay बेटा, आर माइनस वन, तो यहां बच्चों हो जाएगा eleven minus r into minus two upon x square power बच्चों आर माइनस वन, ठीक है। तो सिंपल सी बात, अपने सवाल के अंदर क्या करना है, आर निकालना है। तो आर मींस what, आपको यहाँ पे एक्स की पावर को काउंट करना है, ठीक है, और उस पावर को बच्चों क्या करना है आपको, पावर आपको चार बनाना है, तो उस पावर को क्या कर देंगे आप, जो आर की टर्म्स में आ रहा है उसको चार के बराबर बच्चों आपको पुट करना बस, ठीक है ना। और यहां से अपन क्या कर लेंगे, सवाल का आंसर निकाल लेंगे, ठीक है। तो बच्चों अपन यहां से क्या कर लें, एक्स की पावर निकाल लीजिए। अब एक्स की पावर यहां से क्या बनेगी, देखो देखो यहां से टू are minus का टू are है ना, और माइनस का तो ये बन जाएगा प्लस टू, तो प्लस टू इसमें ऐड होगा तो thirteen minus minus two R यहां से माइनस are वहां से, सो माइनस थ्री आर, ठीक है। अब बच्चों मुझे इसी को क्या करना है बोलो भाई, इसी को बच्चों मुझे चार के इक्वल पुट करना बस, ठीक है। तो यहां से क्या बन गया आपका thirteen minus three R, it should be equal to four, ठीक है। तो यहाँ पे थ्री are will be nine, तो बच्चों आर यहां से क्या बन गया आपका, very simple, R is three, है ना, बहुत बढ़िया सवाल है, आर will be three, है ना। तो बच्चों इस सवाल का जो आंसर बना है वो क्या बन गया, आर will be three, ठीक है। Okay next one, the number of, अपने पास बच्चों क्या the number of terms, ठीक है, the number of integral terms, ठीक है, in the expansion of this one, ठीक है। इसके प्रसार में बच्चों पूर्णांक पदों की संख्या ज्ञात करनी है ना, इसके प्रसार में देखिए इसके प्रसार में बच्चों क्या है 642 है ना, so total we will have 643 terms. अब बच्चों 643 टर्म्स में से क्या है, कुछ आपका इंटीग्रल टर्म्स आएंगे, कुछ नॉन इंटीग्रल टर्म्स आएंगे, ठीक है। तो अपने को क्या करना है, यहां से इसके प्रसार के अंदर जो पूर्णांक पद आ रहे हैं बच्चों उनकी संख्या ज्ञात करनी है अपने को, ठीक है, उनकी संख्या ज्ञात करनी है। तो उसको ज्ञात करने का ना, उसको काउंट करने का एक सिंपल सा बेसिक सा अपना क्या तरीका है, वो क्या बच्चों, इसका आरत पद लिखिएगा और आरत पद भी क्या कर दें आप, ठीक है, उस टर्म को पूर्णांक बनाने की, है ना, कंडीशन बच्चों वहां पे क्या कर दें आप, लगा दें, ठीक है। So that is the idea. तो यहां पे बच्चों इसके प्रसार के अंदर इसका जनरल टर्म क्या लिखा जाएगा बोलो, T R plus one that will be equals to six forty two C R five to the power six forty two minus R upon two into seven power R by six. Okay बच्चा, तो बेटा अब आर यहां से स्टार्ट कहां से होगा, आर जीरो से लेकर अप टू कहां तक जा सकता है आपका, अप टू 642। अब देखो यार इस चीज को मुझे इंटीग्रल टर्म बनाना है, है ना, मुझे इसी को बच्चों क्या करना बोलो, इंटीग्रल टर्म बनाना है, ठीक है। तो ये इंटीग्रल कब होगा, देखो ये हमेशा किसी भी आर के लिए इंटीजर होता है। अच्छा, अब मुझे बच्चों इसको इंटीजर बनाना होगा और मुझे बच्चों इसको भी इंटीजर बनाना होगा, so that entire product will be as a integer number, ठीक है। तो उसके लिए यार सीधी सी बात है, किसी एक पे कंडीशन लगा दें आप, ठीक है। यहाँ पे आर क्या होना चाहिए आपका, r has to be, r is multiple of multiple of 6, ठीक है बच्चों। आर क्या होना चाहिए आपका, r has to be multiple of 6, ठीक है। एंड are बच्चों क्या होना चाहिए आपका यहाँ पे, r has to be less than equals to 642। भाई ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे क्या आर जो होगा वो जीरो स्टार्ट होगा up to it may be maximum 642, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यार <clears throat> कि जो आर 642 है, तो 642 को 6 से डिवाइड कीजिएगा आप, तो क्या रहा बोलो, 642 अपॉन 6 से डिवाइड करें तो बेटा पूरा डिवाइड यहाँ पे हो रहा है, कंप्लीट यहाँ पे बच्चों डिवाइड हो रहा है, that is 107। तो बच्चों 107 टर्म यहाँ से आ गई और एक आपका जीरो वाला है ना, आर जीरो भी तो हो सकता है ना, तो 107 यहाँ से और एक आर जीरो वाला। सो टोटल यहाँ पे बच्चों जो टर्म बनेगी ना, अच्छा यहाँ पे आर जब जब तुम्हारा 6 का मल्टीपल होगा बच्चों तो ये नंबर कैसा बनेगा, इवन, और इवन को 2 से डिवाइड करेंगे तो वो भी कैसा बनेगा, इवन नंबर बनेगा, वो है ना भाई, सॉरी यहाँ पे 642 माइनस 6 का मल्टीपल अपॉन 2 है, तो ये क्या बनेगा आपका बच्चों, एक इंटीजर ही बनेगा, ठीक है। और 5 की पावर कोई भी आपका इंटीजर है तो वो भी हमेशा क्या बनेगा बच्चों, एक इंटीजर ही बनने वाला है, क्या बनेगा, एक बच्चों इंटीजर ही बनेगा। तो ये भी इंटीजर है, ये भी इंटीजर है, ये हमेशा इंटीजर है बच्चों, ठीक है। सो आर क्या होगा, मल्टीपल ऑफ 6, सो 107 टर्म यहां से और एक आर जीरो वाला, so total we will have 108 terms, ठीक है, which are integral terms in the expansion of this one, ठीक है। सो यहां बच्चों क्या आपका बन गया 108 है ना।
इसको मिटाना था क्या, 108 will be the answer, ठीक है। टोटल बच्चों यहाँ पे क्या प्रसार में 108 टर्म ऐसी होंगी जो इंटीग्रल टर्म बनेंगे, ठीक है। नेक्स्ट वन, नेक्स्ट वन देखिए, the coefficient of x power 11 in the expansion of this one, ठीक है। तो यार इसमें वही करना आपको, सिंपल सी बात है, है ना, आपको बाइनोमियल थ्योरम के अंदर बच्चों कोई बहुत ज्यादा कार्यक्रम नहीं करना है, है ना, बहुत ज्यादा अपने को कार्यक्रम नहीं करना। कार्यक्रम मीन्स, ठीक है, मतलब ऐसा नहीं कि यार चैप्टर को आप पूरा लगे पड़े हैं, ठीक है, बहुत दिन तक, ठीक है। आपको सिंपल सी बात क्या करना है, ठीक है, अपने को इस चैप्टर के जो फॉर्मुलाज वगैरह हैं, ठीक है ना, इसके जो प्रॉपर कंसेप्ट हैं उनको ढंग से क्या करना है बच्चों, एक शॉर्ट नोट टाइप से बच्चों बना लीजिए आप, ठीक है। नॉर्मली JEE के पेपर के अंदर यहां से एक सवाल आपका रहता है, ठीक है। तो बाइनोमियल थ्योरम के जो मेन कंसेप्ट है उनको आप ढंग से क्या कर लें, एक किसी कॉपी के अंदर ढंग से बच्चों नोट कर लें, उसके शॉर्ट फॉर्म में है ना, उसको नोट कर लें आप, ठीक है। तो बहुत ही कम टाइम के अंदर इसको अपन रिवाइज कर सकते हैं, बहुत ही है ना शॉर्ट टाइम के अंदर इस चैप्टर को अपन बच्चों कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है ना, ठीक है। पीवाईक्यू सोल्व कर लें और अपना जो पेपर हो रहे हैं, ठीक है, अपना जो डीटीएस चल रहा है, ठीक है, इसके बच्चों क्वेश्चन सोल्व कर लें आप, ठीक है। सो सफिशिएंट आपको मोटा तौर पे ना अच्छे से आइडिया आ जाएगा कि पेपर के अंदर कैसे चैप्टर के सवाल आते हैं, ठीक है। <clears throat> See coefficient of x power 11 in the expansion of this one, ठीक है। तो इसमें बच्चों वही करेंगे अपन, इसका r plus one पद निकाल लेंगे बच्चों, t r plus one term निकाल लेंगे बच्चों। तो यहां से वो क्या आएगा, इलेवन सी आर, ठीक है, eleven C R x power three, ठीक है, x power three whole power twelve minus r into minus का टू अपॉन एक्स स्क्वायर और बच्चों इसका पावर are, ठीक है। मतलब आपको मतलब जो आरथ टर्म है बच्चों ना बाइनोमियल एक्सपेंशन के अंदर, उसी के ही है ना हेल्प से अपने को मैक्सिमम सवाल बच्चों सोल्व करने होते हैं, ठीक है ना। मतलब वहां से जो कोएफिशिएंट आपसे मांग रहा है, ठीक है, वो कोएफिशिएंट बनाने की कोशिश करें और वहां से आपका जो अननोन are है उसको फाइंड कर लें आप, ठीक है, और कंपेयर करके वहां से आंसर निकालना आप, ठीक है। तो यार मुझे अभी यहां से क्या करना है, कोएफिशिएंट बनाना किसका, और एक्स पावर बच्चों आर का बनाना है कोएफिशिएंट, सॉरी एक्स पावर 11 कोएफिशिएंट बनाना है। तो यहाँ पे निकाल लीजिए यार, यहाँ पे एक्स की पावर क्या बनेगा, पहले एक्स की पावर यहां से काउंट कर लें आप, ठीक है। मतलब बच्चों क्या बनना चाहिए अपने पास, it should be eleven C R into minus two power r into x power बच्चों यहां से क्या बनेगा, देखो एक्स पावर बेटा यहां से बनेगा थर्टी सिक्स माइनस, देखो थ्री आर यहां से माइनस टू आर यहां से, तो थर्टी सिक्स माइनस का फाइव are, ठीक है। अब बच्चों इसी को मुझे क्या करना है बच्चों, एक्स पावर ग्यारह बनाना है, तो यहां से क्या कर लेंगे आप, thirty six minus five R को अपन क्या कर देंगे बच्चों, इलेवन के बच्चों इक्वल पुट कर देंगे। तो यहां से आपका twenty five to five R, तो बच्चों आर का वैल्यू क्या बन गया, फाइव बन गया, ठीक है। अब यार उसने पूछा coefficient of x power eleven, तो बच्चों एक्स पावर इलेवन तो यहां से आ गया, उसका कोफिशिएंट कहां से आ रहा है आपका, उसका बच्चों कोफिशिएंट यहां से बन रहा है आपका, this is the coefficient. अब आर को यहां पांच पुट कर दें, so coefficient of x power eleven वो क्या बनेगा बच्चों, that will be eleven C five, बात को सीख पा रहे हैं क्या, eleven C five into minus two power five, ठीक है, माइनस टू पावर फाइव है ना। सो that is the answer, ये बच्चों आपका आंसर बन गया, and that is I think option first, ठीक है। तो बच्चों आपका ये आंसर यहां से बन जाएगा, ठीक है, सिंपल सवाल है। Next one, fifth one, the fourth term from the end in the expansion of this one, ठीक है। तो यार आपको साफ साफ पता ही है कि यहाँ पे जो टोटल टर्म्स आने वाली हैं they will be ten, भी यहाँ पे है ना इसका पावर क्या है, एन है, नाइन है ना, so number of terms will be n plus one. तो यहाँ पे बच्चों इसके एक्सपेंशन के अंदर एग्जैक्टली क्या आपका दस टर्म बच्चों आने वाली है ना, दस टर्म यहाँ बच्चों आने वाली, ठीक है। तो <clears throat> दस टर्म आने वाली है, उसने पूछा अपने से fourth term from the end, ठीक है। टोटल यहाँ पे दस टर्म है, तो लास्ट से बच्चों फोर्थ होगा, वो स्टार्टिंग से कौन सा होगा, सातवां होगा ना, जो स्टार्ट लास्ट से फोर्थ है वो फर्स्ट है कहां से हो गया, सातवां टर्म। तो ऑब्वियस सी बात है मुझे यहां बच्चों क्या करना है, इसका सेवंथ टर्म निकालना बस, ठीक है, सो सिंपल। तो टी सेवन इसका कैसे निकालेंगे बोलो बेटा, T six plus one, so T six plus one will be nine C six into x power three upon two, ठीक है। बच्चों आप कोशिश करेंगे यार माइनस का टू बाई एक्स स्क्वायर है ना बच्चों, यहाँ पे पावर आपका सिक्स रहेगा, और आपको पता है कि दोनों टर्म्स पे ना, दोनों टर्म्स पे जो पावर का सम होगा it should be nine है ना, it should be N, यहाँ पे एन क्या है नाइन है, it should be nine. तो यहां बच्चों क्या बनेगा आपका थ्री, ठीक है। तो बस ये आपको आंसर निकालना है यहां से, तो बन गया आपका answer. So that will be nine C six into, देखो यहां से बच्चों टू पावर थ्री, यहां से टू पावर सिक्स, तो ये आपका कंप्लीट यहां से बन गया बच्चों two power three two power six, तो ऊपर बन जाएगा बच्चों टू पावर थ्री इंटू यहाँ पे एक्स पावर नाइन, यहाँ पे एक्स पावर बारह, तो बच्चों ये अपने पास बन जाएगा one upon x power three, ठीक है। आप बच्चों इसको कैलकुलेट करके देखेंगे ना, so that will be option number B, ठीक है बच्चों, option sorry option C, option C will be correct.
ठीक है। तो बच्चों इस सवाल का जो आंसर अपने पास आ रहा है that will be सी, है ना, nine C six into two power three into करेंगे ना, so it will be six seventy two, ठीक है, और वन अपॉन एक्स पावर थ्री यहां से आएगा आपका, ठीक है। मतलब सिंपल सवाल है, बस आपको ध्यान रखना, बस आर्थ टर्म को कैसे अपने को लिखना है, ठीक है। इसी सिंगल है ना बेसिक कंसेप्ट के ऊपर बच्चों ये सवाल आपसे पूछे जा रहे हैं आपसे, ठीक है ना। नेक्स्ट वन, नेक्स्ट वन, प्रसार a plus b plus c whole power 18 में a power 8, b power 6, c power 4 का गुणांक है, है ना। मतलब बच्चों इसके एक्सपेंशन के अंदर अपने को a power 8, b power 6, c power 4 का बच्चों कोएफिशिएंट निकालना बस, ठीक है। और वो आप जानते हो बच्चों कहां से, है ना, बाइनोमियल थ्योरम के, है ना, एक बच्चों इसमें कंसेप्ट होता है मल्टीनोमियल थ्योरम, ठीक है ना, उससे बच्चों अपन किसी भी, है ना, टर्म का बच्चों कोएफिशिएंट निकाल सकते हैं। तो यार इसका कोएफिशिएंट यहां से क्या आएगा बोलो, किसका coefficient, coefficient of a power 8 into b power 6 into c power 4, that will be, इसका इंडेक्स क्या है 18 है, सो 18 फैक्टोरियल अपॉन बेटा ए का पावर 8 है ना, तो 8 फैक्टोरियल इंटू 6 फैक्टोरियल इंटू बच्चों 4 फैक्टोरियल, ठीक है। अब इसको आंसर से मैच कराने के लिए मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूं बच्चों, 14 फैक्टोरियल से इसको मैं यहाँ पे इंटू कर रहा हूं और बच्चों यहाँ पे इंटू कर रहा हूं, ठीक है। अब देखिएगा 14 फैक्टोरियल, सॉरी 18 फैक्टोरियल बच्चों ये वाला चीज क्या बन गया अपने पास, that is your 18 C 14, ठीक है। और बच्चों ये ना 14 factorial upon 8 factorial into 6 factorial, ये बच्चों आपके पास बन गया 14 सी 8, ठीक है। सो बच्चों ये आपका आंसर का फॉर्मेट हो गया है and that is given in the option first. तो बच्चों इस सवाल का आंसर क्या बन गया आपका first. Next one, seventh one बच्चों, <clears throat> सॉरी, the greatest term है ना बच्चों, संख्यात्मक, the greatest term numerically in the expansion of this one when x आपका बच्चों थ्री बाई टू है, ठीक है। मतलब कोई बच्चा इसको एक्सपेंड करेगा और x को थ्री बाई टू रखेगा तो यहां पे क्या टोटल बच्चों 10 टर्म आने वाली है, टोटल यहां पे क्या बच्चों 10 टर्म आने वाली है इसके एक्सपेंशन के अंदर, ठीक है। तो है ना उन 10 टर्म में से बच्चों सबसे हाईएस्ट वैल्यू वाइज कौन सा टर्म होगा बच्चों वो आपको यहां से बताना है, ठीक है। ग्रेटेस्ट टर्म और उसका वैल्यू क्या होगा, दोनों चीज बच्चों अपने बताना है यहां से, ठीक है। तो आपको इसका फॉर्मूला पता ही होगा, ठीक है। सबसे पहले क्या करते हैं बच्चों हम लोग, यहाँ पे 2 की पावर 2 को मैंने बाहर ले लिया तो 2 पावर 9 बाहर आ गया बच्चों, और वन प्लस, अब बच्चों मैंने यहाँ पे x को रख दिया थ्री बाई टू, तो ये बन गया आपका nine by two and whole power nine. अपने पास क्या बन गया बच्चों, देखो यहां से मैंने टू को बाहर निकाल लिया, so it becomes two power nine into one plus three, x को मैंने थ्री बाई टू रख दिया है, सो बन गया nine by two whole power nine, ठीक है। तो बच्चों ये अपने पास टर्म आ गए, ठीक है। अब यार इसके अंदर ध्यान से देखिए आप, है ना, इसके अंदर ये तो आपका कोएफिशिएंट बाहर हो गया, ठीक है। अब बच्चों इसके अंदर ना सबसे वैल्यू वाइज, ठीक है, ग्रेटेस्ट टर्म कौन सा आएगा बोलो, उसके लिए आर निकालना पड़ेगा। और बच्चों आर निकालने का आपका फॉर्मूला क्या होता है, आर निकालने का फॉर्मूला बच्चों क्या होता है अपने पास, x into n plus one upon one plus x, ठीक है बच्चों, ये होता है अपने पास, ठीक है। That is your are निकालने का बच्चों अपने पास ये फॉर्मूला होता है। अब यहाँ पे x का मान क्या है, nine by two, so nine by two into n का मान क्या नाइन है, तो nine by two into ten, बेटा ये नाइन बाई फोर बनेगा ना, क्योंकि टू पार यहां से बाहर निकाला तो थ्री बाई टू और यहाँ पे थ्री बाई टू, तो नाइन बाई फोर बन जाएगा बच्चों यार ये। तो यहाँ पे नाइन बाई फोर अपॉन बच्चों यहाँ पे क्या आएगा वन प्लस एक्स, तो one plus nine by four तो बन जाएगा थर्टीन बाई फोर। फोर से फोर बच्चों कैंसिल आउट हो गया, तो नाइनटी बाई थर्टीन, तो नाइनटी बाई थर्टीन बच्चों क्या आएगा आपका लगभग सिक्स पॉइंट समथिंग आएगा, सिक्स पॉइंट समथिंग, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि आर आपका इंटीजर तो है नहीं, और हमारे पास आर क्या होता है, आर जीरो से लेके zero one two three up to n तक। यहाँ पे आर कहां से कहां पे होगा, zero one two three up to nine तक होगा। तो अपना आर जो वो इंटीजर नहीं आ रहा है, तो अपन क्या करेंगे उसके सबसे ना उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर पार्ट लेंगे बच्चों उस केस में। तो अपने पास इसका ग्रेटेस्ट पार्ट कौन सा आएगा, आर का जीएफ कौन सा आएगा बोलो, सिक्स आएगा बच्चों। क्या आएगा बोलो बच्चों, सिक्स आने वाला है। क्या आएगा बोलो बेटा, it will be six, ठीक है। तो यार अपने पास है ना जो ग्रेटेस्ट टर्म कौन सा होगा बोलो, टी आर प्लस वन होता है बच्चों, है ना। तो ग्रेटेस्ट टर्म कौन सा आएगा, टी आर प्लस वन, ठीक है ना। तो जीएफ क्या इसका सिक्स है, तो बेटो सातवां टर्म जो होगा ना, सातवां टर्म, ठीक है, that is T seventh. बेटा टी सेवंथ आपका जो टर्म होगा that will be greatest and value wise, है ना, संख्यात्मक के तौर पे बच्चों सबसे हाईएस्ट टर्म यहाँ पे कौन सा होगा, सातवां टर्म बच्चों होगा, ठीक है। उसके बाद आठवां है, नौवां, दसवां, ठीक है ना, वो जो टर्म बच्चों वो आपकी सातवीं टर्म से छोटी होंगी। इसी टाइप से पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, ठीक है ना, all terms will be less than T seven, ठीक है। मतलब इसका कुछ डायग्राम ऐसा बन सकता है बच्चों कि सबसे टॉप पे कौन सा टी सेवन है, है ना, फिर बच्चों यहाँ वैल्यू घटेंगे, ठीक है, वैल्यू घटनी स्टार्ट होंगे यहाँ पे, ठीक है। तो वैल्यू वाइज सबसे बड़ा वैल्यू कौन सा होगा बच्चों, संख्यात्मक के तौर पे कौन सा होगा, टी सेवन। तो टी सेवन अभी यहाँ से निकाल लीजिए। तो टी सेवन को कैसे निकालेंगे बेटा, वही नाइन है, तो दो पार नौ तो बच्चों बाहर कोफिशिएंट है, इंटू नाइन सी सिक्स, ठीक है, और इंटू बच्चों nine by four power सिक्स बच्चों, ठीक है, nine by four power six, ठीक है। आप इसको बच्चों काउंट करेंगे यहां से, ठीक है, इसको कैलकुलेट करेंगे आप, मतलब गुणा भागे तो कटा बच्चों, तो इसका आंसर अपने पास बन जाएगा सी will be correct, है ना, सी बच्चों, है ना, सी पार्ट आपका यहाँ पे सी हो जाएगा, ठीक है, सी पार्ट। नेक्स्ट वन, आठवां टर्म बच्चों यहाँ पे क्या, सॉरी आठवां सवाल, ठीक है, the integral part of this one, ठीक है। तो यार इस सवाल के अंदर अपने को क्या करना है, इसका इंटीग्रल पार्ट निकालना है, ठीक है। अपने पास क्या है, root two plus one whole power six है। तो यार आपको सभी को पता है कि जब अपन इसको एक्सपेंड करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे क्या आएंगे बोलो, कुछ इसका इंटीग्रल पार्ट आएगा और कुछ यहाँ बच्चों फ्रैक्शन पार्ट भी आएगा, ठीक है। तो इसको मैथमेटिकली मैं क्या कर लूंगा, इस पूरे एक्सपेंशन को मान लिया मैंने कि यार इसमें आई जो है ना वो तो इंटीग्रल पार्ट है और इसके अंदर आपका फ्रैक्शन पार्ट क्या अपने पास, उसको मैंने एफ मान लिया। कोई दिक्कत वाली बात यहां तक किसी बच्चे को शंका, कोई संदेह, कोई घबराहट, कुछ भी दिक्कत नहीं है ना। तो अपने पास आई प्लस एफ यहां से क्या बनेगा, मतलब ये इसका इंटीग्रल पार्ट है, ये इसका एफ है, फ्रैक्शनल पार्ट है। तो बच्चों फ्रैक्शनल पार्ट कहां पे होगा बोलो, ये part it will be from zero to one, zero पे क्लोज ब्रैकेट होगा, वन पे ओपन ब्रैकेट होगा, ठीक है। और आई का इंटीजर है, इंटीजर बच्चों कुछ भी हो सकता है, ठीक है, राइट। तो यहां पे क्या बन गया आपका root two plus one whole power six. Obvious सी बात है बच्चों यहाँ पे फ्रैक्शन पार्ट बनेगा, क्यों? क्योंकि रूट टू क्या आपका एक इरेशनल नंबर है, तो रूट टू प्लस वन वो नंबर कैसा इंटीजर तो है नहीं, तो जब नॉन इंटीजर नंबर है उसकी पावर छह है, तो ऑब्वियस सी बात है इसके अंदर ना, इसके अंदर एक्सपेंड करने के बाद एक इंटीजर बनेगा और उसके बगल के अंदर है ना, उसके बगल में, उसके बिल्कुल नियर एक ऐसा नंबर होगा जो जीरो से वन में आएगा, that number will be the fraction part of this expansion, ठीक है। यहां तक किसी को शंका वाली बात, सब बड़े यहां तक, चलिए सब। अब देखिए यार मुझे इसको फाइंड करना है, तो इसके लिए मैं अपन यहां से क्या करेंगे, अपन जानते हैं यार कि इसका कॉन्जुगेट, इसका कॉन्जुगेट क्या आएगा बोलो, रूट टू माइनस वन, ठीक है। मैं यहां पे ले रहा हूं, क्या ले रहा हूं बच्चों, दूसरा इसका पार्ट ले रहा हूं root two minus one, root two minus one, इसका कंप्लीट का पावर बच्चों छह, ठीक है। अब रूट टू क्या होता है बोलो बच्चों, वन पॉइंट फोर वन समथिंग होता है ना, एक है ना नॉन सॉरी एक इरेशनल नंबर होता है, ठीक है, और उसका जो वैल्यू है समथिंग वन पॉइंट फोर वन फोर, ठीक है, समथिंग होता है, ठीक है, माइनस का वन। तो बच्चों ये जो वैल्यू इसकी आ रही है वो कहां पे आ रही है, जीरो से वन में आ रही है, जीरो से बच्चों वन के अंदर आ रही है, ठीक है। तो इसकी पावर छह जो होगी वो भी कहां पे आएगा, वो भी बच्चों अपने पास जीरो से वन के बीच में ही आने वाला है, ठीक है। तो यार इसको मैंने क्या मान लिया, ये प्योरली आपके पास जो नंबर होगा that will be A fraction number. क्यों? क्योंकि यार ये जो बेस है वो जीरो से वन में आ रहा है, उसकी पावर छह है, तो कंप्लीट जो यहां से नंबर बन रहा है वो भी क्या बन गया अपने पास, वो क्या बन गया बच्चों, एक फ्रैक्शन नंबर बनेगा। तो इसको मैंने यहां से क्या मान लिया, like this is something what we have f dash. कोई डाउट वाली बात बच्चों यहां तक? इसको मैंने यहां से क्या मान लिया है, इसको मैंने एफ डैश मान लिया, ठीक है। अब यार दोनों को ऐड कर दें आप, इसको और इसको दोनों को ऐड कर दें आप, तो आप देखेंगे यहां से बच्चों क्या आएगा अपने पास, वन प्लस एफ प्लस ये एफ डैश, एफ डैश के आपका पूरा integral part, sorry fraction part है। अब दोनों को ऐड कर दें बच्चों, तो यहां से आपकी जो और टर्म्स है बच्चों कैंसिल हो जाएंगी, तो इवन टर्म बच्चों जुड़ जाएंगे यहाँ पे। तो दो गुणा यहाँ पे क्या आएगा बोलो बच्चों, छह सी जीरो है ना, रूट टू की पावर छह, वो आएगा आठ, और टर्म कैंसिल हो जाएंगे बच्चों, तो छह सी टू और रूट टू की पावर चार, तो वो क्या आएगा बच्चों, चार आ जाएगा, छह सी फोर बच्चों अपने पास आ जाएगा आपका दो और प्लस का छह सी छह, यहाँ बच्चों बन जाएगा रूट टू पावर जीरो है ना, वन, ये बन गया बच्चों, ठीक है। तो बच्चों इसको आप काउंट करके देखें ना, कंप्लीट को काउंट करके देखेंगे आप, तो बच्चों ये आपका बनेगा वन नाइनटी एट बनेगा बच्चों, शायद है ना, क्या बनेगा, वन नाइनटी एट बनेगा, ठीक है, वन नाइनटी एट बनेगा बच्चों, ठीक है, कंप्लीट। तो आप यहां से देख पा रहे हैं बच्चों कि आपके पास i plus f plus f dash that is one ninety eight, क्या बना बच्चों, वन नाइनटी एट बन गया आपका, ठीक है। मतलब अपने पास यहाँ पे क्या बना है, i plus f plus f dash बच्चों बना अपने पास वन नाइनटी एट, ये बना बच्चों, ठीक है, ठीक है भाई। तो मेरे को बच्चों यहां से क्या निकालना देखिएगा यार, आप देख पा रहे हैं मैंने स्टार्टिंग से बोला था आपको, ये कहां पे बोलो बच्चों, ये आपका जीरो से वन में है, एक फ्रैक्शन नंबर है, ठीक है, और ये भी क्या बच्चों आपका जीरो से वन में ही आपका आ रहा है, ठीक है। तो दोनों का सम बच्चों कहां पे होगा, दोनों को ऐड कर दें, वो कहां पे आएगा, जीरो से लेके बच्चों टू के अंदर हो सकता है, टू पे ब्रैकेट कैसा आएगा, ओपन आएगा। अब तुम एक बात को गौर से ढंग से देखें आप, ये अपने पास इंटीजर नंबर है, ये वन नहीं यार, ये आई है आपका, this is आई बच्चों, ये आपका इंटीग्रल नंबर है, ठीक है, और ये दोनों का सम क्या बनना बच्चों आपका, वो भी आपका एक इंटीजर बन रहा है, ठीक है, वो भी क्या बच्चों अपने पास एक इंटीजर नंबर आ रहा है। So that means what, f plus f dash, this has to be integer, है ना, ये बच्चों पक्का आपका इंटीजर होगा। क्यों? क्योंकि मान लीजिए बच्चों बाय चांस ये इंटीजर नहीं बना तो दोनों को ऐड करने पे कभी भी आपका वन नाइनटी एट नहीं आ सकता। तो मैं यहां से बोल सकता हूं कि this implies f plus f dash must be an integer, क्या बोलते हो बेटा, ठीक है, f plus f dash has to be an integer, ठीक है, पक्की बात है बच्चों ये इंटीजर ही होगा आपका, ठीक है। और जीरो से वन में ऐसा कौन सा इंटीजर बोलो, जीरो हो नहीं सकता क्योंकि यार ये प्योर इंटीजर फ्रैक्शन नंबर बनेगा, ठीक है, ये भी क्या आपका फ्रैक्शन बनेगा, तो जीरो हो नहीं सकता, तो जीरो हो नहीं सकता, तो यहाँ पे क्या देखो जीरो वन और टू यहाँ पे आ नहीं सकता क्योंकि टू पे ओपन ब्रैकेट है, जीरो आ नहीं सकता तो वन बन गया बच्चों बस, ठीक है। तो f plus f dash has to be one, तो यहाँ पे आई क्या बन गया आपका, I will be one zero eight, sorry क्या था वन नाइनटी एट, क्या वन नाइनटी एट माइनस वन, तो ये बन गया आपका वन नाइनटी सेवन। सो बेटा आपका जो इंटीग्रल यहाँ पे सवाल में क्या था, integral part of this one है ना, इसका इंटीग्रल पार्ट क्या बनेगा आपका C, so C part will be correct, ठीक है। नेक्स्ट वन नाइन्थ वन, नाइन्थ पे देखिए बेटा the fraction part of this one है ना, फ्रैक्शन पार्ट, तो इसको निकाल लीजिए यार, टू पावर फोर है ना, two power four n upon बच्चों के आपके पास फिफ्टीन है, तो टू पावर फोर एन को यहां से अपन क्या लिख सकते हैं बोलो बेटा, ये बन गया आपका टू पावर फोर एन बन गया अपने पास सिक्सटीन, तो बेटा ये बन गया one plus fifteen power n, और इसको मुझे बच्चों डिवाइड करना है किसे बोलो बेटा, फिफ्टीन से डिवाइड करना है, ठीक है। तो इसका फ्रैक्शन पार्ट निकालना सीधी सी बात है, तो इसको एक्सपेंड कर दीजिए आप तो बस, तो n C zero plus n C one into fifteen power one और अप टू बच्चों n C n fifteen power n, ठीक है। आप बच्चों इस वाली पार्ट को फिफ्टीन से डिवाइड कर दें और इसको भी क्या करते हैं बच्चों फिफ्टीन से डिवाइड कर दें, तो आप देख पा रहे हैं कि ये पूरा यहां से यहां तक ये तो इंटीजर बनेगा क्योंकि यहाँ पे प्योरली क्या आपका फिफ्टीन से डिवाइड हो सकता है, ठीक है। और बच्चों ये क्या आपका वन अपॉन फिफ्टीन है ना, तो ये बच्चों क्या बन गया आपका फ्रैक्शन पार्ट बन गया, ठीक है। So fraction part will be one upon fifteen, so option first will be correct, ठीक है। बढ़िया ना, सब कुछ सही शानदार है। नेक्स्ट वन टेंथ वन बच्चों, इस सवाल अपने पास क्या है, the greatest integer which divides the number, संख्या 101 पावर 100 माइनस वन को विभाजित करने वाला सबसे बड़ा पूर्णांक क्या है ना, सबसे बड़ा पूर्णांक बच्चों क्या हो सकता है, तो उसको एक्सपेंड कर लीजिए आप तो यार। तो 100 पावर 101 को मैं यहां से लिख रहा हूं बच्चों, 100 प्लस 1 कंप्लीट पावर 100 माइनस बच्चों 1, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात यहां तक सब कुछ बढ़िया ना। तो मैंने इसको यहां से लिखा है 100 plus one whole power 100 minus one, ठीक है। आप इसको बाइनोमियली बेटा क्या करते हैं, एक्सपेंड कर दें, तो यहां से अपने पास क्या मिलेगा, 100 C zero hundred power zero plus hundred C one हंड्रेड पावर वन, ठीक है बच्चों, और up to last, last term यहाँ पे क्या मिलेगा बच्चों, हंड्रेड सी हंड्रेड और बच्चों हंड्रेड पावर हंड्रेड माइनस का वन, ठीक है। अब बच्चों ये हंड्रेड पावर जीरो, हंड्रेड सी जीरो, ये भी वन, तो बच्चों ये आपका यहां से कैंसिल आउट हो गया लास्ट वाले वन से, ठीक है। अब पूरे, है ना, इस पूरे टर्म में बच्चों कॉमन क्या रहा बोलो, यहां से कॉमन क्या दिख रहा है आपको बच्चों, कॉमन अपनों यहां से दिख रहा है हंड्रेड, हंड्रेड बच्चों कॉमन दिख रहा है, यहाँ पे आपका एक टर्म बन जाएगी, ठीक है। तो ऐसा कौन सा है greatest integer which divides the number this, sorry hundred तो यहां से और हंड्रेड पावर एक भी आ रहा ना बेटा, तो यहाँ पे आपका हंड्रेड पावर बच्चों दो बार आ जाएगा यार कॉमन, तो यहाँ पे वन प्लस समथिंग है ना, ऐसे बचेगा नंबर, ठीक है। ये बेटा हंड्रेड पावर दो यहां से कॉमन आ जाएगा आपका। सो ग्रेटेस्ट नंबर कौन सा है जो उसको डिवाइड कर रहा है, that is hundred power two. So hundred power two क्या आएगा, टेन थाउजेंड। सो टेन थाउजेंड कहां दिख रहा है अपने को, ऑप्शन सी में दिख रहा है, ठीक है, option C will be correct. Next one बेटा सबको समझ में आ रहा ना, I hope ये सवाल आपने बच्चों बनाए होंगे, ठीक है। यदि फिर भी किसी बच्चे का नहीं बना है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। आप सवाल का, है ना, पेपर का डिस्कशन देखो, ठीक है, और अपनी कमियों को सुधारने की कोशिश करें आप, ठीक है। हो सकता है किसी बच्चे का नहीं बना होगा, ठीक है, बट नहीं बनने का मतलब ये नहीं है, है ना, कि आप इसको फ्यूचर के अंदर नहीं कर सकते हो, ठीक है। पेपर कर लिया आपने कंप्लीट, तो जहां जहां पे आपसे गलती हुई है, ठीक है, उसको बेटा पेपर के अंदर वीडियो के अंदर ढंग से देखें और उसको सुधारने की कोशिश करें आप, ठीक है। इस बात की कसम खा लें कि इसके बाद इस टाइप की गलती मैं कभी नहीं करने वाला हूं, ठीक है। मैथमेटिक्स के अंदर बच्चों सबसे मैक्सिमम गलती आपकी कैलकुलेशन की ही होती है, ठीक है, कि कहीं कहीं आपने सिली मिस्टेक कर दिया, ठीक है, तो बच्चों उसको अपने को मिनिमाइज करना, बस उसको अपने को ढंग से क्या करना, मिनिमाइज करना है, ठीक है। तो बहुत ढंग से आप अच्छे से सवाल को पहले ढंग से पढ़ें, उसके बाद उसको बच्चों पेपर को अटेम्प्ट करने की कोशिश करें आप, ठीक है ना। अब देखिएगा बेटा अपने पास क्या है बेटा, इसका वैल्यू क्या आएगा, ठीक है, ये किसके बराबर है। तो यार मैं यहां से क्या कर रहा हूं, ऊपर से ना बच्चों वन अपॉन एन फैक्टोरियल मैं यहां से ऊपर से कॉमन निकाल रहा हूं, वन अपॉन एन फैक्टोरियल बच्चों कॉमन निकाल रहा हूं, तो अपने को क्या मिलेगा, फर्स्ट से वन मिल जाएगा अपने को, और यहां बच्चों वन अपॉन एन फैक्टोरियल यहां पे है नहीं तो ऊपर जाएगा यार ये, तो ये बन जाएगा तुम्हारे पास n factorial upon two factorial into n minus two factorial, और बेटा नेक्स्ट से क्या आएगा बोलो, n factorial upon four factorial into n minus four factorial और अप टू लास्ट टर्म, ठीक है ना, अप टू लास्ट टर्म, ये बेटा यहाँ पे हो जाएगा अपने पास, ठीक है। तो यार आप देख पा रहे हैं कि बाइनोमियल कोएफिशिएंट के हिसाब से जानते हैं अपन यार, है ना, बेटा ये क्या वन क्या अपने पास एन सी जीरो ही है, है ना। अपन इसको बाइनोमियल कोएफिशिएंट के तौर पे बच्चों लिख पाएंगे आराम से ना, इसको बहुत ढंग से अपन लिख पाएंगे, ठीक है। क्योंकि आपने, मैंने ये तो बोला आपको कि बाइनोमियल थ्योरम जो चैप्टर बच्चों है ना, उसके जो फॉर्मुलेज है ना, उसके जो फॉर्मूला है उसको आप किसी कॉपी के अंदर बच्चों उसके पेज के ऊपर आप उसको नोट कर लें आप कि यार इस थ्योरम है ना, इस चैप्टर के अंदर ऐसे कौन कौन से फॉर्मुलाज हैं, ठीक है, जो मुझे पेपर के अंदर सोल्व करने में हेल्प कर रहे हैं बच्चों। तो उसको आप क्या कर लें, किसी पेज के ऊपर ढंग से क्या कर लें आप उसको नोट डाउन कर लें, और आपके जो भी उसके है ना मतलब मेथड्स हैं, कंसेप्ट हैं, ठीक है, शॉर्ट ट्रिक्स हैं, ठीक है, उनको ढंग से बच्चों उसी दो तीन पेज के ऊपर आप ढंग से क्या कर लें, लपेट लें यार, उसको ढंग से उसके ऊपर लपेट लें आप, ठीक है, और उसको एक दो बार ढंग से रिवाइज करने के बाद फिर सवाल को अटेम्प्ट करने की कोशिश करें आप, ठीक है। बस बाइनोमियल थ्योरम बच्चों आपका इतना ही चैप्टर अपने पास है, ठीक है। तो यार ये बनेगा एनसी जीरो, और ये पता है आपको बच्चों ये भी क्या आपका बाइनोमियल कोएफिशिएंट है, ये क्या होता है एनसी टू, और बच्चों ये भी क्या बोलो बेटा, ये भी क्या अपने पास एनसी फोर है, ये सुनो, और बेटा ऐसे करके अपन आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है ना। अच्छा बेटा आपको जानते हो यार ये क्या है, देखो nc0 plus nc1 plus nc2 up to ncn, इसका वैल्यू क्या होता है, sum of all the binomial coefficient क्या होता है टू पावर एन। और यहां पे क्या बच्चों nc0 nc1 nc4 up to last one, ठीक है। तो बेटा इनका सम यहां से क्या बनेगा, ये आधे है ना, ये हाफ है, तो हाफ का सम क्या बन जाएगा बोलो, two power n minus one, ठीक है। तो बच्चों ये अपने पास बन जाएगा two power n minus one, so that will be equals to two power n minus one upon n factorial, है ना। तो two power n minus one upon n factorial. तो बच्चों इस सवाल का जो आंसर बनेगा that is first one, है ना। तो बेटा इस सवाल का आंसर अपने पास बन गया फर्स्ट, ठीक है, first will be the correct option. Next one the sum, है ना। तो बेटा अपने को सम का वैल्यू निकालना है, ठीक है। तो यार सम के अंदर क्या आपका आ रहा है, देखिएगा ढंग से देखिएगा बेटा, सम के अंदर आपके पास में वन आ रहा है, टू आ रहा है, थ्री आ रहा है, टू ट्वेंटी आ रहा है, ठीक है। तो मतलब बच्चों बाइनोमियल कोएफिशिएंट के साथ में आपके पास वन आ रहा है, यहाँ पे इसके साथ टू आ रहा है, इसके साथ बच्चों यहाँ पे थ्री आ रहा है, ठीक है ना। तो यार ये तो सीरीज बन रही है आपके पास, तो मुझे इसको ढंग से क्या करना पड़ेगा, मतलब ऐसा ही बच्चों पेपर में आपके सवाल आते हैं, ठीक है। JEE के पेपर के अंदर बच्चों ऐसे ही टाइप के आपके सवाल पूछते हैं वो लोग, ठीक है, कि यहाँ पे वन दे दिया, यहाँ पे टू दे दिया, यहाँ पे थ्री दे दिया, साथ में बाइनोमियल कोएफिशिएंट लगा दिए। एग्जैक्ट बता रहा हूं बच्चों, ऐसे के ऐसे टाइप के सवाल आपके JEE के पेपर में बच्चों रहते हैं, ठीक है। तो इन सवालों को आप ढंग से बच्चों अटेम्प्ट कर लें, इनको ढंग से आप सीख लें, तो मेरा ऐसा मानना है, हमारी टीम का ऐसा मानना है कि बच्चों सवाल आपसे बाहर नहीं जाएगा पेपर का, ठीक है। तो यहां से अपने पास क्या बन गया बच्चों, इस सीरीज को हम क्या लिखेंगे बोलो, ठीक है, आपको देखना पड़ेगा यहाँ पे देखो वन आ रहा है टू आ रहा है, तो आर बच्चों यहाँ पक्का आने वाला है, ठीक है, और यहाँ पे twenty C one twenty C two, तो यहाँ बच्चों क्या आपका ट्वेंटी सी आर बच्चों यहाँ पे आएगा, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे एक प्लस माइनस, तो सीरीज कैसे चल रही है बच्चों, अल्टरनेटिव सीरीज चल रही है, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका minus one to the power बच्चों मैं यहाँ पे लगा देता हूं आर माइनस वन, ठीक है, क्योंकि सेकंड वन आपका माइनस बन रहा है। और बच्चों आर स्टार्ट कहां से होगा बोलो, वन से लेके और आपका ट्वेंटी तक, ठीक है। बोलो बेटा ये बात आपको समझ में आएगी यहां से, मतलब मैंने इसको बच्चों ऐसे लिखा भाई, ये चीज क्या आपका है, sigma r equals to one to twenty minus one to the power r minus one into r और इंटू ट्वेंटी सी आर, ठीक है बच्चों। ये वाली चीज है ना आपका, ये वाली बात बच्चों यही है आपका, ठीक है, सेम है। अब इसे अपन अगेन क्या कर लेंगे बच्चों, फॉर्मूला लगा लेंगे आपका, ये क्या होता है बोलो, आर इंटू एनसीआर, इसका बाइनोमियल थ्योरम के अंदर क्या फॉर्मूला होता है, आर इंटू एनसीआर का, n into n minus one C r minus one, ठीक है। ये फॉर्मूले बच्चों आपको सभी पता होना चाहिए, ठीक है, तभी आप पेपर को अटेम्प्ट कर पाएंगे, ठीक है। आर एनसीआर क्या होता है, आर स्क्वायर एनसीआर क्या होता है, ठीक है, ये सारे बच्चों फॉर्मूले आप ढंग से क्या कर लें, नोट डाउन कर लें किसी पेज के अंदर, कॉपी के अंदर, ठीक है, सो that अपन इस टाइप की सीरीज जो आने वाली है ना उसके सवालों को अपन ढंग से क्या बच्चों अटेम्प्ट कर पाए, ठीक है। तो यार यहां से क्या बनेगा आपका, ट्वेंटी बाहर आ जाएगा, तो समेशन से बेटा ट्वेंटी बाहर आ गया आपका, ठीक है, तो ट्वेंटी इंटू, ठीक है, summation r equals to one to twenty, और बच्चों ये क्या बन गया आपका minus one to the power r minus one into nineteen C r minus one, ठीक है ना। अब बच्चों एग्जैक्टली यहां पे क्या देखो, आर जीरो स्टार्ट होगा अप टू नाइनटीन तक जाएगा, तो यहां पे क्या बच्चों टोटल तुम्हारे पास बीस टर्म आने वाली है। देखो ट्वेंटी तो बाहर आएगा, ये तो कोफिशिएंट है, तो यहाँ पे ना जी आर वन से वन मतलब यहाँ पे जीरो, तो nineteen C zero, nineteen C one, nineteen C two और साथ में बगल में कोफिशिएंट, ठीक है। मतलब यहाँ पे बच्चों कुछ ऐसा बनेगा अपने पास, ट्वेंटी इंटू आर को मैंने वन रखा तो क्या बनेगा ये nineteen C zero minus r को टू रखा तो माइनस का nineteen C one, sorry nineteen C one plus nineteen C two, ठीक है, और अप टू लास्ट, लास्ट बच्चों मैंने आर को ट्वेंटी रखा तो यहां पे क्या आएगा बोलो, ये बन जाएगा बच्चों माइनस का नाइनटीन सी नाइनटीन, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे ये इससे कैंसिल आउट, ठीक है ना, ये इधर वाला बच्चों एटीन वाले से कैंसिल आउट, ये इधर वाला सब कुछ कैंसिल यहाँ पे हो जाएगा। So everything will be cancel out, so twenty into zero will be twenty. तो आंसर क्या बनेगा बच्चों इस सीरीज का, इस सीरीज का सम क्या बनेगा, जीरो, सम क्या बनेगा आपका जीरो, ठीक है। तो देखो बहुत ही शानदार सवाल है, ठीक है, बट सीरीज टाइप के ना जिसमें सम फाइंड करना आपको, ऐसे टाइप को सवाल को है ना अटेम्प्ट करने के लिए अपने को ये जो फॉर्मूला है ना बच्चों, r इंटू एन सी आर क्या होता है, r square into N C R क्या होता है, ठीक है। तो बच्चों ऐसे टाइप के जो फॉर्मूला है वो अपने को ढंग से क्या याद होने चाहिए, ठीक है। जिस बच्चों को ये याद है, मेरा सा मानना है कि वो बच्चा इन सवालों को ढंग से क्या बच्चों अटेम्प्ट कर सकता है आपका। नेक्स्ट वन थर्टी नंबर, थर्टी नंबर, ठीक है बच्चों। If n is a positive integer, if n is a positive integer, ठीक है, एंड ये नोटेशन आपका है, then the value of this one, ठीक है। तो इसमें बच्चों क्या आपका फॉर्मूला है बस k इक्वल्स टू वन से लेके बच्चों कहां तक जाएगा, n तक, और k की इंटू। अब देखो आपको बच्चों पता ही है nc के अपॉन nc के माइनस वन क्या होता है, n minus k plus one upon k बच्चों, ठीक है। तो बच्चों ये वाला जो है ना, ये वाला जो फॉर्मूला है ये क्या बन जाएगा तुम्हारे पास, n minus k plus one upon बच्चों k, है ना। अब स्क्वायर लगा तो बच्चों इसका भी स्क्वायर और आपका इसका भी स्क्वायर, ठीक है ना, कोई डाउट वाली बात। अब देखो यार इनसाइड में है तो ये k पावर थ्री से आपका ये कट जाएगा आपका, तो यहां आपने क्या मिला अभी, sigma k equals to one to n और यहाँ पे k इंटू, है ना, k इंटू, इसको बच्चों ओपन कर लें आप। देखो n प्लस वन को मैं एक साइड रख रहा हूं तो ये बन जाएगा तुम्हारे पास n plus one power two plus k square और माइनस का टू एन प्लस वन इंटू बच्चों के, ठीक है भाई, कोई डाउट वाली बात यहां तक किसी बच्चे को नहीं है। अब देखिए यार, तो इसको आप अलग अलग क्या कर लें, समेशन क्या आपका, समेशन क्या बच्चों, सिग्मा क्या आपका पूरे ना इंडिविजुअल टर्म्स बच्चों के आपका है ना बटने वाला है। तो यहां से क्या होगा बोलो बेटा, ये आपका n plus one power two बच्चों बाहर आ जाएगा अपने पास, और sigma k equals to one to n और बच्चों k प्लस इसमें क्या के स्क्वायर बाहर आ जाएगा, तो sigma k equals to one to n और बच्चों के स्क्वायर, ठीक है। और इसमें क्या आएगा बोलो बेटा, माइनस का two into n plus one बच्चों आपका बाहर आ गया और sigma k equals to one to n और बच्चों यहाँ पे के आ गया, ठीक है, ये आ गया बेटा, ठीक है। अब इसको जानते हैं हम लोग, ये क्या होता है n into n plus one by two, और ये बच्चों क्या होता है बोलो, n into n plus one into two n plus one by six, ठीक है। इसको बच्चों पूरा, और ये फिर से क्या आपका n into n plus one by two, ठीक है। तो बच्चों कंप्लीट को यहां से आप बना के देखेंगे ना तो आपके पास मतलब सब कुछ पुट करके यहाँ पे कॉमन वगैरह लेकर के ना आप बनाएंगे बच्चों, तो अपने पास इस सवाल का पहला वाला आंसर बच्चों को मैच कर जाएगा, ठीक है। सो थर्टीन का बच्चों पहला वाला सवाल जो आपको मैच कर जाएगा, ठीक है। मतलब सिंपल सी बात है, कैलकुलेशन करना है। सबसे मेन जो सवाल का जो ना जड़ है सवाल की, है ना, सवाल की जो जड़ है, बुनियाद है सवाल की, है ना, वो कौन सी बच्चों, ये फॉर्मूला, ठीक है। जिस बच्चे को ये फॉर्मूला याद है ना, ये फॉर्मूला, ये जिस बच्चों को याद है कि N C K upon N C K minus one, उसका वैल्यू क्या होता है, N minus K plus one upon बच्चों के, है ना। इस बच्चे को ये फॉर्मूला याद है ढंग से, वो इस सवाल को क्या है बहुत ही प्यार से, है ना, शांति के साथ इस सवाल को बच्चों अटेम्प्ट कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट वन फोर्टी नंबर बेटा, फोर्टी नंबर सवाल में देखिए कि अपने पास, मतलब ये बढ़िया सवाल है, ठीक है। तो अपने को बच्चों इसका वैल्यू निकालना है, इसका बच्चों अपने को वैल्यू फाइंड करना है, ठीक है। देखिए हमारे पास यहाँ पे क्या बच्चों, one plus x minus two x square whole power six equals to one plus a one x plus a two x square, ठीक है, plus a three x power three और अप टू बच्चों यहाँ पे क्या आने वाला बेटा, सबसे हाईएस्ट टर्म क्या है इसका, एक्स पावर ट्वेल्व ही आएगा, तो यहाँ पे क्या आपका ए ट्वेल्व एक्स पावर ट्वेल्व, ठीक है। मतलब इसको एक्सपेंड करने बच्चों यहाँ पे ये टर्म्स आने वाले हैं, ठीक है। वॉइस प्रॉपर है ना बेटा, ठीक है। तो बेटा अपने पास ये टर्म आने वाले हैं, ठीक है। तो अपने को क्या करना है यार, अपने को A two, A four, A six up to A twelve का बच्चों वैल्यू निकालना ही है। मतलब बच्चों अपने को ओल्ड वाली जो टर्म्स आ रही है ना उनको बच्चों कैंसिल करना है। तो उसके लिए क्या कर देंगे अपन यहाँ पे एक बार क्या कर देंगे बच्चों आप, put x equals to one, x को जब मैंने वन पुट किया तो one plus one minus two, तो जीरो बराबर one plus a one plus a two plus a three और अप टू बच्चों क्या आपका आएगा ए ट्वेल्व, ठीक है। अब बेटा उससे फिर से क्या कर दूंगा मैं, x को माइनस वन पुट कर दूंगा, है ना, put x equals to minus one, बेटा माइनस वन पुट किया तो ये वन माइनस वन जीरो और माइनस टू पावर सिक्स, तो बन जाएगा आपका sixty four equals to one minus a one plus a two minus a three और अप टू बेटा प्लस ए ट्वेल्व, ठीक है, ये बन जाएगा आपका, ठीक है। अब दोनों को जोड़ दें यार इसको, आप दोनों को यहां से अपन जोड़ देंगे, है ना, दोनों को आप यहां से ऐड कर दें बस, आप दोनों को यहां से ऐड कर देंगे बेटा तो अपने यहां से क्या दिखेगा, देखो इस साइड से sixty four, so sixty four equals to देखो बेटा यहाँ पे ये बन गया आपका वन वन टू, तो टू मैंने बाहर कॉमन निकाल लिया तो वन ए वन से ए वन कैंसिल आउट, तो a one plus a two plus a four और अप टू बच्चों A twelve, ठीक है ना। तो बेटा अपने को निकालना, इसका वैल्यू निकालना यार। So this implies A two plus A four और अप टू आपका ए ट्वेल्व, ठीक है ना। क्या हो जाएगा बेटा, देखो sixty four by two thirty two, thirty two में से बच्चों एक माइनस आएगा तो थर्टी वन, है ना। तो सम क्या बन गया आपका थर्टी वन, है ना। So thirty one will be the answer. तो बेटा इस सवाल का आंसर क्या बन गया थर्टी वन, ठीक है, सही है, बढ़िया सवाल है। फिफ्टीन नंबर, फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन, ठीक है बच्चों। अपने को इसका वैल्यू निकालना, then A is, ठीक है। मतलब बच्चों आपका ये ए दिया है तो है ना, ए का बच्चों है ना शॉर्ट फॉर्म में इसका आंसर क्या बनेगा अपने पास, ए का बच्चों two n C zero, two n C one, two n C one into two n minus one C two up to dash dash, ठीक है। तो देखो यार ढंग से देखिएगा, मेरे पास यहां से क्या बच्चों, देखो मेरा से ये बच्चों फिक्स आपका two n C zero, two n C one, two n C two, ठीक है। अब बच्चों इसको मैं थोड़ा सा अलग टाइप से लिखने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है बेटा। यहां से क्या बनेगा आपका, देखो टू एन सी जीरो, इसको मैं यहां से क्या कर सकता हूं बेटा, देखो इसको मैं यहां पे लिख रहा हूं coefficient of x, coefficient of x, ठीक है ना बेटा। मैं यहां से क्या कर रहा हूं, कोएफिशिएंट ऑफ, मैं यहां से लिख रहा हूं कोएफिशिएंट ऑफ, कोएफिशिएंट ऑफ एक्स, है ना, in two n C zero into देखो one plus x power two n plus, इसको बेटा मैं यहां से क्या कर रहा हूं टू एन सी वन, बेटा ये क्या बन जाएगा तुम्हारे पास one plus x power, one plus x power ये वन ही है ना, तो two n minus one plus two n C two, बेटा नेक्स्ट वाला क्या बनेगा आपका one plus x power two n minus two, और बच्चों जब ये आपके पास two n C two n बनेगा तो यहां पे क्या आपका वन प्लस एक्स पावर जीरो बन जाएगा ही, तो वन प्लस एक्स पावर जीरो, ठीक है। अब तुम गौर से देखो यार, ये वाली चीज आपके पास क्या बन गई बोलो बेटा, ये बाइनोमियल बन गया आपका, ये बाइनोमियल किसका बन गया बेटा, कोएफिशिएंट ऑफ एक्स इन, और बेटा अंदर वाला क्या बन गया, बाइनोमियल बन गया, और यहाँ पे एक्स क्या बन गया आपका, एक्स बेटा बन गया यहाँ पे वन प्लस एक्स, बाइनोमियल तो है, और उसका इंडेक्स क्या बन जाएगा आपका टू एन, तो ये बन गया तुम्हारे पास one plus one plus x, ये एक्स बन गया, इसका होल पावर टू एन। बोलो बेटा यहां तक सबको समझ में आ गया क्या, कोई शंका वाली बात, यहां तक सब बढ़िया? तो बेटा अपने पास अब यहां से क्या बन जाएगा ये, अपने पास बेटा यहां से बन गए कोएफिशिएंट ऑफ एक्स, और किसमें, कोएफिशिएंट ऑफ x और किसमें बोलो बेटा, इन 1 1 2, है ना, तो x plus two whole power two n बेटा, है ना, इसमें बन गया बेटा। अब इसमें यहाँ पे x का कोएफिशिएंट यहाँ से क्या बनेगा बेटा बोलो, ये तुम्हारे पास बच्चों यहाँ बन जाएगा अपने पास टू एन, ठीक है, सी वन इंटू बेटा इसको वन दे देगा तो x power वन और into two power two n minus one, ठीक है, ये बन गया बेटा। अब देखिएगा ढंग से यार, तो यहाँ अपने पास क्या बन गया टू एन इंटू एक्स का कोएफिशिएंट निकालना है तो एक्स का कोएफिशिएंट ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट, तो ये बन गया two power two n minus one, तो इसको मर्ज कर दें आप, तो यहां से क्या बन गया अपने पास टू की पावर टू की पावर टू एन, देखो टू की पावर इसमें ऐड कर दिया तो ये बन गया एन इंटू टू की पावर टू एन, है ना, एन इंटू की पावर एन। तो ऑप्शन कौन सा बन गया आपके पास, option C will be correct, है ना। ठीक है, अच्छा सवाल है भी। सिक्सटीन नंबर देखिएगा बेटा, सिक्सटीन नंबर बेटा, है ना। इफ आपको पूछा बेटा if one upon one minus two x plus x square equals to this one, है ना, then value of A R. तो अब बच्चों आपको पूछा गया है कि A one A two up to A R, है ना, वो किस, है ना, रूल को बच्चों फॉलो करने वाले हैं। तो अपने पास यहाँ पे क्या देखिएगा भाई, अपने पास ये क्या है यार, one minus two x plus x square, तो ये अपने पास एक्स माइनस वन का स्क्वायर है, तो यार ये, ये ऊपर जाएगा तो क्या बनेगा अपने पास x minus one power minus two. अब इसको ओपन कर दीजिए आप, तो क्या बनेगा one plus two x plus three x square plus four x power three and up to last, ठीक है। तो यार ये क्या बन गया आपके पास, ये बन गया ए वन, ये बन गया ए टू, ये ए थ्री, ये ए फोर, ठीक है ना। तो यहां से आप देख पा रहे हैं कि ए आर आपके पास क्या बोला बेटा, वन प्लस are है ना, ए वन टू है, ए टू थ्री है, ए थ्री फोर है, तो वन ज्यादा ना, तो ए आर क्या बन जाएगा अपने पास one plus r. So option B will be correct, है ना, option B will be correct. Seventeen number, ये थोड़ा सा कैलकुलेशन वाला बच्चों सवाल है। उसने मैंने क्या बोला है, यदि ये ऐसा है x के सभी छोटे मानों के लिए लगभग a plus B x किसके बराबर है ना, तो मतलब यहां से क्या अपने को x की घात दो, x की घात तीन, x की घात चार, बच्चों उनको क्या करना है अपने को, है ना, नेग्लेक्ट करना है, ठीक है। तो उनको नेग्लेक्ट करने के बाद ये वाला जो ना बेटा, ये जो टर्म है वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट बच्चों a plus B x के बराबर है, है ना, a plus B x के बराबर है। तो वहां से आपको कंपेयर करके a का वैल्यू और बच्चों b का वैल्यू अपने को फाइंड करना है, है ना, अपने को a का वैल्यू और बच्चों b का वैल्यू फाइंड करना है यहां से, ठीक है, यस। तो कीजिए यार इसको एक्सपेंड कर दीजिए सीधा आपका। तो पहले को अपन क्या लिखेंगे, one minus three by two into x, ठीक है ना।
बाकी एक्स स्क्वायर वाली टर्म यहाँ पे मैंने सीधा हटा दिया ऐसे। नेक्स्ट से क्या बनेगा बेटा, one minus five by three, one minus five by three into x, ठीक है। अब देखो बेटा ये नीचे वाला ऊपर जाएगा तो यहां से क्या बनेगा देखिएगा, मैंने पहले चार यहां से कॉमन निकाल लिया तो बनेगा चार की पावर, चार की पावर एक बटा दो, दो बारह जाएगा, ठीक है, तो एक बटा दो बाहर आ गया और ये बन गया अपने पास वन माइनस एक्स बाई चार, ठीक है, ये बटा मेरे पास बन गया one minus x by four और उसकी पावर बेटा माइनस का वन बाई टू, ठीक है। अब इसको लिख लीजिए यार, ये बनेगा two minus three by two और फाइव बाई थ्री, है ना। तो बेटा three by two five by three यहां से क्या बनेगा, थ्री बाई टू प्लस का फाइव बाई थ्री, क्या बनेगा भाई बेटा, यहाँ पे सिक्स इसका एलसीएम आ गया तो नाइन और प्लस का टू तो टेन, तो ये बेटा बन गया नाइनटीन बाई माइनस का nineteen by nineteen x by six, ठीक है, इंटू वन बाई टू, और यहां से ये क्या बनेगा one minus one plus x by eight बन जाएगा ये ना। तो अब इसको भाग लगा दो, आराम से बन जाएगा आंसर अपने पास। इसको भाग लगाए तो ये बन जाएगा वन माइनस का नाइनटीन एक्स बाई ट्वेल्व और इंटू बच्चों ये अपने पास बन गया वन प्लस एक्स बाई एट, ठीक है ना। अपने को इसको a plus b x form में लेके आना है, तो पहले इसको मैंने यहां से वन, अब इसको इसको मर्ज कर लीजिए आप, है ना, माइनस का नाइनटीन बाई ट्वेल्व है और प्लस वन बाई एट है, तो एलसीएम आपका यहां से बन गया चौबीस बन गया ना, तो बारह दून चौबीस माइनस का थर्टी एट और प्लस का तीन, तो माइनस का thirty five by so minus का thirty five upon twenty four into x, है ना। एक्स स्क्वायर को इससे से गुणा करें तो एक्स स्क्वायर का टर्म आएगा और एक्स स्क्वायर का टर्म यहाँ पे क्या बच्चों वेरी स्मॉल, उसको अपने को हटा देना है, तो यहाँ पे अपने पास आ गया वन माइनस ये आ गया बच्चों, है ना। तो अपने पास यहां से क्या बनाए, सॉरी ये बना अपने पास ए का वैल्यू बटा बन गया वन और बी का वैल्यू माइनस का thirty five by twenty four. इसी फॉर्म में लेके आना ए प्लस बी एक्स, तो ए बन गया वन, बी बन गया माइनस का thirty five by twenty four. So option first will be correct, है ना। बिल्कुल सिंपल कैलकुलेशन है। एटी नंबर बेटा, एटी नंबर देखिए कि अपने पास क्या है, है ना, मतलब ये तो बाइनोमियल एक्सपेंशन होता है बेटा, अपने पता ही है। Then the value of this one, है ना। तो इसको इंडिविजुअली क्या करते हैं आप, समेशन को बच्चों ब्रेक कर दें। क्या करते हैं बच्चों, इंडिविजुअली आप ब्रेक कर दें, है ना, सभी पे इसको ब्रेक कर दें आप अलग अलग टर्म पे। तो पहले इस पे ब्रेक कर देंगे यार, तो पहले अपने पास यहाँ पे क्या आएगा देखो, sigma r equal to zero to n और sigma s equal to zero to n, और पहली टर्म हमारे पास क्या आ रही है, सी आर आ रही है, plus sigma r equal to zero to n और sigma s equal to zero to n, और बेटा अपने पास यहाँ पे आ रहा सी एस। कोई दिक्कत वाली बात यहाँ तक, यहाँ तक सब बढ़िया। तो अब अपन यहाँ से क्या करेंगे, देखो इसके लिए ना, इस सिग्मा के लिए, इस सिग्मा के लिए आपका सी आर क्या है, कॉन्स्टेंट टर्म है, ठीक है भाई। इसमें तो आपका समेशन रन कहां से और आपका एस बराबर जीरो से एन तक रन हो रहा है, तो इसके लिए सी आर क्या आपका एज ए कांस्टेंट पार्टी होगा, तो सी आर को यहां से बाहर निकाल लीजिए आप। तो यहां से अपने पास क्या बनेगा ये, अच्छा सी आर को बाहर निकालने और एस आपका जीरो से लेके एन तक, तो sigma s equal to zero to n, उसका यहां से वैल्यू क्या आएगा बेटा, जीरो पे, वन पे, टू पे, थ्री पे, फोर पे, अप टू एन पे। तो यार इसका यहां से वैल्यू क्या बन गया, एन प्लस वन, तो एन प्लस वन यहां से आपका बाहर आ गया, कोई दिक्कत वाली बात, ठीक है। और उसके बाद यहां से अपने पास क्या देखो, sigma r equal to zero to n और आपका सी आर आ रहा है, तो ये क्या बन गया, C zero, C one, C two, C three up to C N. So ये चीज अपने पास यहां से क्या बना बच्चों, sum of all the binomial coefficient, and sum of all the binomial coefficient क्या होता है अपने पास, that is two power n, obvious सी बात है। तो n plus one two n, n plus one to two power n plus यहां से भी क्या बनेगा बेटा, यहां से भी अपने पास n plus one into two power n बनने वाला है, सेम बनेगा यहां से भी, ठीक है। तो आंसर अपने पास बच्चों यहां से क्या बन गया, देखो दोनों सेम आ रहा ना, तो ये बन गया n plus one into two into two power n, तो ये बन जाएगा आपका मर्ज हो गए into two power n plus one, ठीक है। तो इसमें किसमें दिया अपने को, option first will be correct है ना, option first will be correct, ठीक है। बढ़िया सवाल है। नेक्स्ट वन 19 नंबर देखिए बेटा, 19 बेटा है ना, the value of x for which the six term है ना, for the which the six term. तो टी सिक्स को अपन कैसे लिखें बेटा, टी फाइव प्लस वन, ठीक है। अब पांच पावर बेटा, अब इसको देखिएगा बेटा, ये आपका वन बन गया और ये पांच, एक बेटा पांच बेटा यहाँ पे जाएगा है ना, एक बेटा पांच आगे चला गया और टू की पावर लोग टू बेटा वो भी आपके पास वन बन जाएगा, ठीक है। तो यार इसको पहले को मैं टू पावर दे रहा हूं, तो nine power x minus one plus सात, और इसको टू पावर दिया तो रूट हट जाएगा बेटा इसका, भाई पांच पावर इसको दे रहा हूं तो दो पावर उसको देंगे ना अपन, तो यहां पे इसका रूट हट गया इनटू बेटा यहां पे अपने पास क्या बचेगा, देखो इसकी पावर एक बेटा पांच है ना भाई, एक बेटा पांच को लोग में जानते हो आप, m into log a base n क्या होता है, m जो ना आगे वाला जो कोफिशिएंट है बच्चों को क्या बन जाएगा आपके पास, n की पावर में लग जाएगा बेटा। तो यहाँ पे एक बेटा पांच ऊपर लग गया और टू की पावर log टू यहां से बन गया वन, तो यहां बन गया three power x minus one plus one whole power एक बेटा पांच, उसको मैंने पांच पावर दिया है, तो नीचे तुम्हारे पास क्या बन गया three power x minus one और प्लस बच्चों वन, और यहां पे तुम्हारे पास कोफिशिएंट क्या आएगा भाई, सात सी पांच, एंड ये बच्चों अपने पास आ गया 84। सात सी पांच अपने पास क्या होता है, सात गुणा सात सी टू तो है, होता है, ये बच्चों होता है 21, तो 21 को से काटेंगे तो 4 बन गया अपने पास। तो फाइनली बच्चों अपने यहां से क्या मिला, 9 पावर एक्स माइनस एक प्लस का 7 अपॉन 3 पावर एक्स माइनस एक प्लस एक, ये बच्चों अपने पास यहां बनेगा 4, that is 4। अब यार आपको एक्स से तो निकालना है, तो आप ढंग से देख लीजिए। अब थोड़ा सा यहां पे आप टाइम सेव कर सकते हो, टाइम थोड़ा यहां पे हम लोग बचा सकते हैं, ठीक है, कि यार अपने को एक्स से निकालना है और एक्स कहां पे, या तो इसमें या इसमें, चार ऑप्शंस में आपका। तो अब यहां से क्या करना है आप, थोड़ा ना कुछ बच्चे यहाँ पे क्या करेंगे, इसको क्वाड्रेटिक बनाने की कोशिश करेंगे और उसमें क्या थोड़ा टाइम बच्चों ज्यादा लंबा खींच जाएगा, ठीक है। उससे कहीं बढ़िया चीज की आपके पास, आप यहाँ पे ऑप्शंस को पुट करके देख लें कि कौन सा एक्स ऐसा जो इसको सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है। जैसे मैंने एक्स को 1 रखा तो 1 रखने पे ये वाली चीज क्या बनेगी बोलो बेटा, 1 रखने पे ये 9 पावर 0 1, तो 1 प्लस का 7 अपॉन एक्स को 1 रखा तो 3 पावर 0 1, तो 1 प्लस 2, तो ये बन गया 8 बटा 2, 4 आ गया ना आपका। तो ऑब्वियसली बात है बेटा एक्स का यहां से वैल्यू क्या बन जाएगा आपका 1। So option 4 will be correct. Next one बेटा फोर्थ वन देखिएगा, सॉरी 20 देखिएगा, 19 हो गया ना अपना, 90 हो गया, 20 देखिए बेटा, coefficient of x power 4 in the expansion of this one ना, तो बेटा अपने पास क्या 1 plus x plus x square plus x power 3 whole power बेटा अपने पास क्या है ना, ठीक है। देखिए यार मैं यहाँ पे एक्स स्क्वायर कॉमन ले रहा हूँ पहले ना, तो मेरे पास ये चीज क्या बनेगा 1 plus x plus x square into 1 plus x whole power आपके पास बच्चों बन गया एन। अब देखो ये चीज आपका यहाँ से कॉमन आ रही है, ब्रैकेट से बाहर निकल के क्या बनेगा बेटा, ये ब्रैकेट से बाहर निकल के बनेगा अपने पास 1 plus x power n into 1 plus x square whole power है ना बच्चों, ये अपने पास बन गया, ठीक है। अब यार आपको इस बात को ध्यान रखना पड़ेगा कि ना चैप्टर है ना, अपने Math-Chem के पेपर के अंदर हमने सारे ही टाइप के कंसेप्ट यूज कर लिए हैं, ठीक है, कि ऑल पॉसिबल ऐसे कौन कौन से कंसेप्ट हैं जो बच्चों पेपर के अंदर आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है, उनको हमने सभी को यहाँ बच्चों है ना कलेक्ट किया है, ठीक है, पेपर के अंदर सारे ही कंसेप्ट को बच्चों हमने यहाँ पे यूज किया है, ठीक है। तो कोई बच्चा ढंग से ना, और ऐसे टाइप के सवाल बच्चों पेपर के अंदर आपके रहते हैं ना, JEE के एग्जाम के अंदर बच्चों ऐसे टाइप के सवाल आते हैं, ठीक है, बिल्कुल एग्जैक्ट सेम पैटर्न के सवाल है ना आ रहे हैं आजकल, ठीक है। तो यार यहां से अपने पूछना है, फाइंड करना है एक्स पावर 4 का कोफिशिएंट, तो आपको पता होना चाहिए बेटा है ना, ऐसी टाइप की टर्म के अंदर किसी भी पावर का, सॉरी किसी भी किसी भी है ना पावर का कोफिशिएंट निकालने के लिए क्या करते हैं अपन, उसके अकॉर्डिंग बच्चों टर्म को सेलेक्ट करते हैं अपन यार। तो <clears throat> यहां से हम क्या कर लेंगे, एक्स पावर फोर का जो कोफिशिएंट है बच्चों यहां से कैसे निकालेंगे भाई, एक्स पावर चार का कोफिशिएंट निकालना है तो उसका तरीका फिक्स होता है। क्या कर लें, इससे चार टर्म, पहले से चार, दूसरे से जीरो टर्म, उसके बाद पहले से जीरो, दूसरे से दो टर्म, क्योंकि दो पार दो है तो चार बन जाएगा। उसके बाद पहले से दो टर्म, दूसरे से एक टर्म, क्योंकि दो और यहाँ पे दो, चार बन जाएगा। तो पहले से दो टर्म छांट लो, दो टर्म छांटने का, सॉरी चार टर्म छांटने का तरीका nine C four plus, plus क्यों लगेगा, क्योंकि केस में डिवाइड करें बच्चों, या तो ये केस या ये केस या बच्चों ये केस, ठीक है। और जहां भी आपके पास और का सेंस आता है वहां पे हम लोग क्या करते हैं बच्चों, पी एंड सी के अंदर ऐड करते हैं चीजों को यार, ठीक है। तो नाइन सी फोर प्लस, इसमें जीरो टर्म, इसमें दो टर्म, तो नाइन सी टू प्लस, अब क्या करना है, इसमें से एक और, सॉरी इसमें से एक एंड इसमें से बच्चों इसमें से दो एंड इसमें से एक, तो इसमें दो टर्म छांट लो, नाइन सी टू इंटू इसमें से एक, तो nine C one, so that is answer, ठीक है। ये किसमें दिया अपने को बेटा, ऑप्शन नंबर फोर है ना, option fourth will be correct. Next one twenty one, twenty one बेटा ना, एफ एक्स अपने पास ये दिया बेटा है ना, then coefficient of x square in f of x minus one, ठीक है बच्चों, ये आपसे पूछा गया। तो यार पहले एफ एक्स को निकाल लीजिए आप, एफ एक्स यहां से अपने पास क्या बनेगा भाई, आप जानते हो यार है ना, सम ऑफ जीपी क्या होता है अपने पास, a into one minus r to the power n upon one minus r होता है। यहाँ पे ए क्या वन है, तो वन माइनस आर क्या इसका, आर बच्चों माइनस एक्स है, ठीक है, तो माइनस एक्स की पावर और एन क्या इसमें देखो एक्स पावर जीरो से लेकर एक्स पावर सेवनटीन तक, तो जीरो को ऐड करते हुए ना x power zero, x power एक, एक्स पावर दो, एक्स पावर तीन, एक्स पावर सत्रह है, तो यहाँ पे टोटल टर्म्स कितने आ गए बेटा, अट्ठारह टर्म्स आ गई। तो यहाँ पे क्या वन माइनस माइनस एक्स की पावर अठारह अपॉन क्या होता है, वन माइनस एक्स होता है, ठीक है, तो वन माइनस और माइनस एक्स, कोई डाउट वाली बात बच्चों यहां तक बोलो, सही है। तो यहां अपने पास बच्चों ये क्या बन गया, वन माइनस एक्स की पावर अठारह अपॉन वन प्लस एक्स, कोई दिक्कत वाली बात यहां तक बच्चों है किसी को? अब है ना एक्स स्क्वायर कोफिशिएंट निकालना आपको, और किसमें, एफ ऑफ एक्स माइनस एक में, तो यहाँ पे अब इसके बाद क्या कर लेंगे हम लोग, एक्स माइनस वन निकाल लेंगे इसका, वो यहां से क्या आएगा बच्चों, वन माइनस एक्स माइनस एक की पावर अठारह upon one plus x minus एक, एक से बेटा एक आपका कैंसिल हो रहा है यहाँ पे, तो अपने पास ये चीज क्या मिला बोलो बेटा, वन माइनस इसको वन माइनस एक्स भी कर दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अपॉन बेटा यहाँ पे क्या बन गया आपके पास, एक्स बन गया ठीक है। अब देखिए यार मुझे क्या निकालना बोलो बेटा यहाँ से एक्स की पावर, अब इसको ओपन करेंगे अपन यहाँ से तो क्या आएगा बेटा वन माइनस, ओपन कर लें इसको आप, अठारह सी जीरो, ठीक है, अठारह सी जीरो और बेटा एक की पावर अठारह, ठीक है ना, वो वन बन जाएगा, ठीक है। फिर आपका अठारह सी वन इंटू एक्स, ठीक है, प्लस अठारह C two into x square minus अठारह C three into x power three और अप टू लास्ट अपॉन बच्चों अपने पास यहाँ पे एक्स है, ठीक है। अब देखो एक से एक कट गया आपका, तो एक्स स्क्वायर कोएफिशिएंट कहां से आएगा, यहां से भी नहीं आएगा, यहां से भी नहीं आएगा, यहां से भी नहीं आएगा, कहां से आएगा बोलो बेटा, यहां से आने वाला है, क्योंकि ये माइनस माइनस प्लस बन जाएगा, एक्स पावर तीन को एक्स से डिवाइड करेंगे क्या एक्स स्क्वायर ही आएगा ना, तो अपने पास एक्स स्क्वायर कोएफिशिएंट बच्चों यहाँ पे क्या बनेगा तुम्हारे पास, दैट विल बी अठारह सी थ्री, है ना, अठारह सी थ्री बच्चों आपके पास आएगा एट वन सिक्स, है ना। So option B will be correct, है ना, option B will be correct, option B will be correct, ठीक है। मतलब सिंपल कैलकुलेशन करना बस, बाकी कुछ नहीं करना है। बाईस नंबर, बाईस नंबर, ठीक है, the middle term in the expansion of this one, ठीक है बेटा, मिडिल टर्म इसमें कौन सा आएगा, तो पहले आपको साफ साफ दिख रहा है बच्चों कि one plus three x plus three x square plus x power three, ये हमारे पास क्या है वन प्लस एक्स के पावर तीन, एक्स के पावर तीन पावर अठारह, तो अठारह बन गया बच्चों। तो यहां पे क्या बोले बेटा, टोटल टर्म्स है ना, total terms they will be nineteen, और बच्चों नाइनटीन का आपका ओड नंबर है, तो जब टर्म्स आपके पास एक्सपेंशन में ओड टर्म्स आ रही हैं तो उसका मिड टर्म कैसे निकालते हैं, एन ओड है तो कैसे निकालते हैं, n plus one by two, simple है बस। तो यहां पे क्या आपका मिड टर्म कौन सा आएगा बोलो बेटा, मिड टर्म, मिड टर्म कौन सा आएगा बोलो बेटा, nineteen plus one upon two, twelfth term है ना, तो ये बेटा क्या बन गया आपके पास टेंथ टर्म है ना, तो बच्चों दसवां टर्म इसका क्या होगा, mid term, so option C will be correct है ना। नेक्स्ट वन, बेटा आपको इसको निकालना है। देखो तो यार आप गौर करें यार, ये वाला यहां से ए सी वन, यहां से ए सी टू और आपका ए सी एन, उनको बाहर कर लें पहले आप। तो A into C zero plus C one plus C two और अप टू बेटा क्या आपके पास सी एन आ रहा है ना, और प्लस बेटा यहाँ पे अपने पास क्या भी देखो बी इंटू हमारे पास बेटा ये क्या आपके पास आ रहा है देखो बी इंटू बेटा C one plus two C two plus three C three और बेटा up to plus N C N बच्चों, ठीक है। ये अपने पास क्या sum of all the binomial coefficient, तो ये अपने पास हो जाएगा A into two power N, ठीक है, प्लस ये बच्चों अपने पास क्या रहा बी इंटू देखो सी वन प्लस का टू सी टू, तो ये ऑब्वियस बात हमारे पास बेटा ये क्या बन गया आपका sigma R equals to one to N और आपका R dot N C N, ठीक है ना। देखो फिर से आपका फॉर्मूला बच्चों काम में आ गया यहाँ पे, ये क्या बनेगा तुम्हारे पास N into N minus one C R minus one, तो क्या बन गया बेटा ये एन बाहर आ गया और sigma R equals to one to N और N minus one C R minus one, ठीक है बेटा, यहां तक सब बढ़िया। अब ये भी क्या बन गया तुम्हारे पास देखो A into two power N plus ये बी एन बाहर आ गया, अब आर को वन रखा तो क्या बनेगा बेटा N minus one C zero plus N minus one C two और बेटा up to N minus one C N minus one. तो बेटा ये अपने पास क्या है sum of all N minus one binomial coefficients, यहाँ पे वन आएगा ना, तो बेटा इसका सम क्या बनेगा तुम्हारे पास, ये बेटा बन गया अपने पास A into two power N plus B into N into बेटा ये अपने पास बन गया टू की पावर एन माइनस वन, ठीक है भाई, कोई दिक्कत वाली बात यहां तक, ठीक है। तो अब बेटा यहां से अपने पास क्या बन गया टू की पावर बेटा एन अपॉन यहां से टू की पावर एन माइनस वन यहां से बाहर निकाल लें तो ये पहले बच गया टू ए और प्लस यहाँ पे एन बी, ये बच गया बेटा टू की power N minus one into two A plus N B. तो बेटा कौन सा बन गया टू की power N minus one two A plus N B, option B will be correct. Next one चौबीस number twenty four, the sum of coefficient in the expansion of this one, ठीक है बेटा ये तो सबसे आसान सवाल है।
कोएफिशिएंट है ना, सभी कोएफिशिएंट का सम निकालने के लिए एक तो होता है sum of all the binomial coefficient, वो क्या होता है बेटा, टू पावर एन होता है। और एक क्या होता है बेटा, उस टर्म को एक्सपेंड करने के बाद है ना, जो आपके पास ऑल the coefficients आ रहे हैं उनका सम निकालना है, तो उसके लिए क्या करते हैं, यदि वो एक्सपेंशन आपका एक्स की फॉर्म में है तो सिंपल सी ये बात है, वहां पे क्या करना होता है अपने को, एक्स को वन पुट करना होता है। और मान लीजिए बच्चों है ना एक्स वाई की फॉर्म में है और वहां से आपसे पूछा गया है कि sum of all the coefficient क्या आने वाला है, तो वहां पे क्या करेंगे हम लोग, एक्स को वन वाई को वन। एंड इसी टाइप से तुम्हारे पास एन वेरिएबल की फॉर्म में कोई एक्सपेंशन आ रहा है और बच्चों आपसे पूछा गया है कि sum of all the coefficients क्या आएगा, तो सिंपल सी बात है, बहुत ही आपका रामबाण क्या बच्चों इस सवाल का, आप क्या कर दें उन सभी वेरिएबल्स को वन वन पुट कर दें, तो जो बचेगा ना वो जो सम आएगा वो क्या आएगा तुम्हारे पास, that will be the answer. तो sum of all the coefficient यहाँ पे क्या आएगा, एक्स को वन पुट कर दें, वाई को बच्चों वन पुट कर दें, तो सम ऑफ ऑल the यहां से कोएफिशिएंट्स क्या आएगा बेटा, पांच माइनस का चार इसकी पावर एन, तो एक की पावर एन, आंसर क्या बन गया आपका एक। तो sum of all the coefficient यहां से क्या आएगा बच्चों one. Very simple problem. Next one twenty five, twenty five. अच्छा बेटा इसमें भी क्या आपका वही लगेगा, जैसे मैंने बोला ना, आप इस चैप्टर के जो भी तुम्हारे पास इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स हैं, है ना, उनको एक पेज के अंदर क्या कर लें आप, उसको बच्चों लिख लें आप, ठीक है ना, उसको पेज के अंदर क्या कर लें, उसको आप ढंग से लपेट लें अच्छे से आप, ठीक है, उसी को ढंग से बार बार आपको बस रिवाइज करना है, ठीक है, क्योंकि ऐसा देखा गया है कि पेपर के टाइम पे ना आपको बच्चों है ना इस चैप्टर के फॉर्मूला याद नहीं आते यार, ठीक है, कि यार इसमें कौन सा फॉर्मूला लगेगा, ठीक है, R square into NCR क्या होता है, आर इंटू एनसीआर क्या होता है, ठीक है, उसके बाद में प्रॉपर्टीज ऑफ बाइनोमियल थ्योरम्स है ना, वो है ना उसकी कुछ चार पांच प्रॉपर्टी है, उसको बच्चों कैसे अपने को मतलब याद रखना है, तो उसके लिए सीधी सी बात है यार, एक पेज कॉपी के पेज के अंदर इस चैप्टर का शॉर्ट नोट्स बना ले आप, ठीक है, कोई बहुत ज्यादा बड़ा चढ़ा के अपने को इस चैप्टर को नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि सिंपल सवाल आता है इससे और बनने वाला सवाल होता है बच्चों। अब अपने पास यहाँ पे क्या है, is equal to, तो अपन यहां से क्या करेंगे बेटा, इसको ओपन कर लें आप, तो M C R plus one और प्लस, अच्छा यहां से अपने पास क्या है, के एम से बच्चों स्टार्ट हो रहा है, तो पहली बात है यहां पे आएगा एम सी आर प्लस, तो एम उसके बाद नेक्स्ट टर्म यहाँ पे कौन सा आएगा, एम प्लस वन आएगा, ऑब्वियसली बात है, तो यहाँ पे एम प्लस वन और बेटा सी आर, क्योंकि देखो ना आर फिक्स है यार, कुछ बच्चे यहाँ पे गलती कर देंगे भाई कि यहाँ पे अपने पास है ना के सी आर है, क्या है, के सी आर है, तो आर यहाँ पे क्या आपका एज ए कांस्टेंट है, आर के ऊपर चेंज नहीं करना आपको, चेंज कहां पे आएगा, वेरिएबल कौन सा है, के है, और के स्टार्ट कहां से हो रहा है, एम से स्टार्ट हो रहा है, एम से लेकर अप टू एन तक जा रहा है, तो ऊपर वाला जो पार्ट है ना वो बच्चों यहाँ पे अपना चेंज हो रहा है, तो M plus one C R और उसके बाद M plus two C R, कोई दिक्कत वाली बात, और अप टू लास्ट, लास्ट यहाँ पे क्या है बेटा, एन सी आर। अब आपको पता होना चाहिए यार कि देखो यहाँ अपने पास क्या एम है और नीचे अपने पास क्या है आर आर प्लस वन है, तो ये समेशन हो गया, क्या बन जाएगा बेटा, M plus one C R plus one, ठीक है। अब देखो ये अपने पास क्या है, m plus one C R, ये वाला पार्ट। अब ये मिलके बेटा यहां से क्या बन जाएगा तुम्हारा, m plus two C R plus one. अब बेटा ये इसके साथ मिलके क्या बन जाएगा बोलो बेटा, बात को फील कर पा रहे हो क्या, m plus three C R plus one, ठीक है। ऐसे करते करते बेटा है ना लास्ट में जो बनेगा वो अपने पास यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा, n plus one C R plus one, ठीक है ना। बहुत शानदार, बहुत शानदार, ठीक है। Option number B will be correct, n plus one C R plus one, ठीक है। तो बेटा ये अपना पार्ट इसका सेक्शन वन कंप्लीट होता है, ठीक है। अब बच्चों अपन क्या करते हैं आपका इसके सेक्शन बी की तरफ बच्चों बढ़ते हैं, ठीक है ना। सेक्शन बी की तरफ बच्चों अपना सेक्शन डी की तरफ बच्चों अपन है ना, चलो स्टार्ट करते हैं इसको, ठीक है। तो बच्चों सेक्शन डी में क्या आपका JEE के अंदर अभी दो तीन साल से सेक्शन स्टार्ट किया गया है। इसमें खास बात क्या होती है कि बच्चों इसमें इंटीजर टाइप के सवाल होते हैं, ठीक है। मतलब सवाल दिया रहेगा और अपने पास उसके ऑप्शंस बच्चों गिवन नहीं होते हैं, तो जो आपका आंसर आ रहा है उसको बच्चों आपको ओएमआर शीट के अंदर मतलब है ना आपको स्क्रीन के ऊपर बच्चों उसको फिल करना होता है। और सबसे शानदार बात क्या है इस पैटर्न के बच्चों, इसमें आपके पास नेगेटिव मार्किंग नहीं होती बस, ठीक है। मतलब आपका सही है तो अच्छी बात है और सही नहीं है तो भी कोई बहुत ज्यादा अपने को लॉस नहीं है, नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं होती, ठीक है। और नॉर्मली बच्चों को देखा गया है कि सेक्शन डी के अंदर वो मैक्सिमम सवालों को अटेम्प्ट कर लेते हैं आपका, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे क्या चार मार्क्स एंड जीरो मार्क है ना, प्लस फोर एंड जीरो। देखो पहला सवाल देखिएगा, टोटल आपके पास ये बीस नंबर का सेक्शन होता है, ठीक है। And coefficient of x square in the expansion of this one, ठीक है, ठीक है। तो यार इस सवाल को कैसे करें अपन, इसको अपन पहले ब्रेक कर लेंगे यार, a upon one minus x है ना, ब्रेक कर लेंगे इसको, b upon one minus two x, ठीक है। जानते हैं हम सब लोग यार कि पार्शियल फ्रैक्शन फॉर्म में कैसे ब्रेक करना होता है, c upon one minus three x, ठीक है। इसको मैंने यहां पे क्या लिख लिया है, a upon one minus x plus b upon one minus का two x and plus c upon one minus three x, ठीक है ना। यहां तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है बच्चों, ठीक है। अब यार आप जानते हो कि यहां से ए बी और सी को कैसे निकालना है, कुछ बच्चे यहाँ पे क्या करेंगे एलसीएम लेकर के यहां से निकाल लेंगे, ठीक है, और उसका डायरेक्टली बच्चों अपन यहाँ पे निकाल सकते हैं, ठीक है। ए को कैसे निकालेंगे बोलो, ए के नीचे क्या एक्स माइनस वन है, तो एक्स माइनस वन वाले पार्ट को छोड़ के बाकी जगह क्या करते हैं आप वन पुट कर दें, ठीक है। ये शायद आपने सीखा होगा, ठीक है, मतलब ये चीज आपने सीखा होगा। अब यहाँ पे क्या करते हैं बेटा, ए के नीचे जो भी चीज यहाँ पे आ रहा है ना, ठीक है ना, जो आपके पास फैक्टर आ रहा है वो देखिए जीरो कब बन रहा है, कहां पे बन रहा है बोलो, वन पे। तो इस वाले पार्ट को छोड़ के बाकी जगह पे क्या करते हैं आप एक्स को बेटा वन पुट कर दे आप। तो यहाँ पे छोड़ के बाकी जगह वन पुट किया तो ये माइनस एक, ये माइनस का दो, तो बन गया यहां छोड़ के एक माइनस एक माइनस का दो, तो बन गया बेटा वन बाई टू। तो बेटा ए का मान बन गया हमारे पास एक बटा दो, ठीक है साहब। इसी टाइप से बच्चों बी क्या बन रहा आपका, एक बटा दो रखना आपको, एक तो यहां पे एक यहां पे, तो यहां से बनेगा अपने पास एक बटा दो, एक बटा दो रखा तो, और यहां से बनेगा अपने पास माइनस का थ्री बाई टू, तो बनेगा माइनस का एक बटा दो, ठीक है। एक बटा दो रखेंगे यहां से एक्स स्क्वायर, तो यहां से रखा तो एक बटा दो, यहां रखा तो माइनस का एक बटा दो, तो बी बन गया अपने पास माइनस का एक बटा चार। अब सी निकालना है तो एक बटा तीन रखना अपने को, तो यहां बन जाएगा अपने पास एक बटा तीन, यहां रखा दो बटा तीन, और ये वन माइनस का दो बटा तीन, तो ये बन गया एक बटा तीन। तो हमारे पास ये बन गया बच्चों सी अपने पास बच्चों यहाँ बन गया नाइन बाई टू, ठीक है भाई। अब ऐसे निकाल लेंगे स्क्वायर, एक्स स्क्वायर कोएफिशिएंट निकालना अपने को, तो ये बन जाएगा, ऊपर लेके जाएंगे तो one plus x square, one plus x plus x square, आगे एक्सपेंड होगा plus b into one plus ऊपर लेके जाएंगे तो one plus two x plus two x का स्क्वायर, ठीक है ना, और plus c into one plus का थ्री एक्स प्लस का थ्री एक्स का स्क्वायर, ठीक है ना, अप टू लास्ट। अब निकाल लीजिए बेटा इसको, यहाँ पे सब निकाल लीजिए। एक्स स्क्वायर कोएफिशिएंट के लिए यहां से आ जाएगा, पहले आ जाएगा वन बाई टू, बेटा बी में दूसरे में क्या आ जाएगा अपने पास माइनस का एक बटा चार और इंटू यहां से चार, और प्लस सी में बेटा यहाँ पे अपने पास क्या बन जाएगा, सी में यहां से बन जाएगा अपने पास नाइन बाई टू इंटू यहां से नाइन, ये तो बनेगा यार। अब इसको फाइंड कर लें आप, तो यहां अपने पास बच्चों बन गया है माइनस का वन बाई टू और प्लस का एटी वन बाई टू। कहीं कुछ गड़बड़ कर दिया क्या, कहीं कुछ दिक्कत तो नहीं है? अभी देखता हूँ गुरु को। ए का मान वन बाई टू, बी का मान में कुछ गड़बड़ दिख रही है मेरे को यार, बी के मान के अंदर। सी का मान तो ठीक है, हमने बी के मान में कुछ गड़बड़ कर दिया बेटा। बी के मान में, बी के लिए अपन करेंगे यहाँ पे x को वन बाई टू पुट करेंगे तो वन बाई टू यहाँ रखा तो ये वन बाई टू और यहाँ अपने पास आ गया sorry one by two into ये बेटा अपने पास बन गया माइनस का वन बाई टू, है ना, तो माइनस टू, तो माइनस चार आएगा ना। बी का मान बेटा यहाँ से माइनस चार बन जाएगा, ठीक है, बी will minus चार।
माइनस चार आ जाएगा, ठीक है। तो माइनस का चार आ गया बेटा, तो तो माइनस का चार बन गया, तो बेटा यहां से क्या बन गया अपने पास, ये माइनस चार आएगा ना, माइनस चार। तो बेटा अपने पास ये आ गया एक बटा दो माइनस का सोलह प्लस एटी वन बाई two, ठीक है भाई। तो ये बेटा अपन जोड़ देंगे इसमें, तो एटी वन एटी टू, तो फोर्टी वन माइनस का सिक्सटीन, तो ये बन गया ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो बेटा पहले सवाल का अपने पास आंसर क्या बन गया, ट्वेंटी फाइव है ना, twenty five will be the answer. First part का आंसर क्या बन गया अपने पास, ट्वेंटी फाइव, ठीक है। क्या बन गया बेटा, twenty five will be the answer. Next one बेटा, नेक्स्ट वन, नेक्स्ट वन, ठीक है, है ना। If six power eighty three plus eight power eighty three is divided by forty nine then the sum of digit, है ना, ऑफ the remainder. तो यार इसको मैं यहाँ पे ऐसा लिख रहा हूँ बेटा ना, एक प्लस सात इसकी पावर बेटा एटी थ्री, वो है ना इवन ऑड को कैंसिल करने के लिए। और इसको बेटा मैं सिक्स को क्या कर रहा हूं, सात माइनस एक होता है, बट माइनस एक बाहर कॉमन ले रहा हूं, तो ये बन जाएगा एक माइनस का सात, इसकी पावर बेटा एटी थ्री। समझ पा रहे हैं बात को भाई? सिक्स क्या होता है, सात माइनस एक होता है, बट मैंने माइनस बाहर साइन ले लिया क्योंकि इसकी पावर ओड लगी हुई है, तो इसको मैं एक माइनस सात कर सकता हूं, ठीक है। अब बेटा ये अपने पास क्या बन गया, दो गुणा, अब इसमें क्या ना इवन टर्म सब कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है। प्लस होता तो ओड कैंसिल होती, माइनस होता तो बच्चों सारी इवन कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है। सो एटी थ्री सी वन है ना, इवन सब कैंसिल हो गया यहाँ पे, eighty three one into C plus eighty three C three seven power three, बेटा ऐसे टर्म आएंगे, ठीक है। तो देखो पहली टर्म में क्या आपका बेटा फोर्टीन इंटू एटी थ्री, बेटा यहां से यहां से क्या आपका सात पावर तीन कॉमन आ गया आपका, सात पावर तीन इंटू दो बेटा कॉमन आ गया, दो तो पहले से बाहर पड़ा है। सो एटी थ्री सी थ्री और बेटा आगे टर्म्स आएंगे। अब एटी सात की पावर तीन है बेटा, तो ये चीज हमारे पास क्या है, ये वाला जो फैक्टर है ना बच्चों, ये वाला जो टर्म है ये प्योरली क्या आपका सात की पावर दो, मीन्स फोर्टीन क्या सात की पावर दो है, तो सात की पावर तीन कॉमन आ गया, तो पूरी तरह से बच्चों क्या आपका डिवाइड हो गया। तो रिमाइंडर कहां से बनेगा, रिमाइंडर बच्चों यहां से बनेगा, है ना, यहां से बनेगा फोर्टीन इंटू एटी थ्री। इसको बेटा फोर्टी नाइन से डिवाइड करेंगे ना तो आपका रिमाइंडर आएगा थर्टी फाइव, है ना, रिमाइंडर बच्चों आपका बनेगा थर्टी फाइव, ठीक है। तो sum of the digit of remainder, तो इसका डिजिट का सम क्या रहा बोलो बेटा, तीन प्लस पांच, तो आंसर क्या बन गया आपके पास जीरो आठ, है ना। तो दूसरे सवाल का आंसर क्या बनेगा बच्चों, आठ आंसर बन जाएगा सेकंड पार्ट का, ठीक है भाई। कोई दिक्कत, कोई शंका, कोई घबराहट वाली बात यहां तक सब बढ़िया ना यहां तक? चलिए भाई तीसरा सवाल, तीसरा सवाल बेटा अपने पास यहाँ पे क्या है, तीसरा सवाल, ठीक है ना बेटा, आपको ये गिवन है तो यहाँ से कंपेयर करके ए वन ए टू निकालना है, फिर वो यहाँ से आपको एन निकालना है। तो अपने पास यहाँ से अपन देखें तो ये बन गया वन माइनस का दो एक्स प्लस वन माइनस का दो एक्स प्लस पांच एक्स स्क्वायर माइनस दस एक्स पावर तीन, ठीक है भाई। बेटा इसको अपन ओपन कर दें तो one plus n x plus n C two into x square up to last. अब मुझे यहाँ पे ए वन क्या बेटा मेरा, ए वन मेरा एक्स का कोफिशिएंट है तो एक्स का कोफिशिएंट पर निकाल लेते हैं। तो ए वन यहां से क्या बनेगा, एक्स का कोफिशिएंट, एक तो इससे गुणा किया तो एन, एक बेटा एक्स स्क्वायर को यहां से गुणा किया तो माइनस का दो एक्स इंटू वन, तो माइनस का दो, ये बनेगा आपका ए वन। ए टू निकाल लो, ए टू हमारे पास क्या एक्स स्क्वायर कोफिशिएंट है ना, देखो ए टू यहां से क्या आपका एक्स स्क्वायर कोफिशिएंट ही है, तो ए टू निकाल लीजिए आप। तो ए टू कैसे निकलेगा बोलो, एक को यहां से गुणा कर दो तो एन सी टू, दो को इससे गुणा कर दो तो माइनस का दो एन, फिर पांच को इससे गुणा कर दो तो पांच, ये बन गया आपका ए टू। अब अपने पास क्या है, ए वन का स्क्वायर मीन्स इसका स्क्वायर, तो ए माइनस दो का स्क्वायर बराबर दो गुणा this one है ना, दो को इससे गुणा किया तो ये माइनस का चार एन प्लस का दस और प्लस यहाँ पे n into n minus one by two, दो से गुणा किया तो एन स्क्वायर माइनस का एन। अब इसको ओपन करते हैं आप तो एन स्क्वायर प्लस चार माइनस का चार एन बराबर माइनस का चार एन प्लस का दस प्लस एन स्क्वायर माइनस का एन। देखो माइनस चार एन से बच्चों चार n cancel out, n square से आपका एन स्क्वायर भी यहां से उड़ गया, तो यहाँ पे एन उधर गया चार इधर आया, तो एन बराबर क्या बन गया आपका छह। तो बेटा इस सवाल का मतलब इसमें भी क्या अपने पास कैलकुलेशन ही है, तो यहां पर आपका एन का मान क्या बना बेटा, एन का मान यहां से बना छह। ठीक है भाई, नेक्स्ट सवाल फोर्थ वन, ठीक है भाई चौथा सवाल, remainder obtained win sorry when, ठीक है शेषफल क्या आएगा बेटा जब आप ना इसको किससे डिवाइड, पंद्रह से डिवाइड कर रहे हैं भाई, ठीक है। तो क्या करते हैं यार, आपको पता है यार वन फैक्टोरियल प्लस का दो फैक्टोरियल प्लस का तीन फैक्टोरियल प्लस का चार फैक्टोरियल, ठीक है ना भाई। तो ये देखना पड़ेगा अपने को वैसे यार कि यार पांच फैक्टोरियल में क्या आएगा, पांच फैक्टोरियल के अंदर हमेशा पंद्रह आएगा बस, छह फैक्टोरियल में क्या बेटा हमेशा पंद्रह उसमें इंक्लूड होगा, सात फैक्टोरियल के अंदर भी क्या बेटा पंद्रह उसमें इंक्लूड होगा। तो अपन बोल सकते हैं यार कि पांच फैक्टोरियल के बाद में है ना ये जो टर्म आ रही है ना अप टू 95 फैक्टोरियल है ना, तो बेटा ये तो आपका पूरी तरह से क्या आपका डिवाइड हो रहा है किससे भाई, ना फिफ्टीन से डिवाइड हो जाएगा तो रिमाइंडर कहां से निकलेगा, रिमाइंडर बच्चों यहीं से निकलेगा आपका। तो यहां से इसको आप निकाल लीजिए, वन प्लस का दो प्लस का तीन फैक्टोरियल छह, ये चौबीस, यहीं से निकलेगा आपका। बाकी तो डिवाइड हो रहा ना, तो चौबीस तैतीस, तो तैतीस आ गया आपका यहां से, तैतीस प्लस आपका पूरी तरह डिवाइड हो रहा है। अब तैतीस को पंद्रह से भाग लगाया तो रिमाइंडर क्या बनेगा, तीन, तो आंसर क्या बनेगा बेटा, तीन। सो इस सवाल का आंसर क्या बनेगा अपने पास, three will be the answer. Next one, last सवाल, ठीक है भाई। देखिएगा बेटा, इसमें अपने पास क्या है यार, फॉर्मूला है बस आपके पास, है ना, that means what, n plus one C R plus one upon N C R, है ना। ये अपने पास बच्चों क्या बन गया, इलेवन बाई सिक्स। और दूसरा हमारे पास बच्चों क्या बन गया, N C R upon N minus one C R minus one, ये बन गया छह बटा तीन, मीन्स दो बन गया। अब आपको पता होना चाहिए यार, इसलिए मैं बोल रहा हूं कि चैप्टर के अंदर फॉर्मूले काफी इंपॉर्टेंट है बच्चों, है ना। इस चैप्टर के अंदर फॉर्मूले काफी इंपॉर्टेंट है, बाकी आपकी प्रैक्टिस है। तो आप जानते हो यार ये फॉर्मूला क्या बन जाएगा बोलो आपका, ये बन जाएगा n plus one upon R plus one N C R, ऊपर वाला नीचे वाला सेम रहेगा बेटा, upon N C R equals to eleven by six, ठीक है। अब बेटा ये आपका इससे कैंसिल हो गया, अब इसको क्रॉस गुणा कर दें तो छह एन प्लस का छह बराबर ग्यारह आर प्लस का ग्यारह, और बेटा यहां से क्या बनेगा बोलो, ये बन जाएगा n by R n minus one C R minus one upon n minus one C R minus one बराबर दो। तो ये इससे कैंसिल हो गया, तो एन क्या आपका बन गया बेटा, दो आर बन गया। अभी अब इस एन को यहां डाल दीजिए आप, तो ये बन गया छह एन बराबर ग्यारह आर और प्लस का पांच। अब एन क्या आपका दो आर है, तो ये बन गया बारह आर बराबर ग्यारह आर प्लस पांच। तो बेटा आर बन गया अपना पांच, आर बच्चों बच्चों बन गया पांच, तो एन क्या बन गया पांच उन दस, तो एन बन गया बेटा दस। तो बेटा एन का मान तो बन गया दस और आर का मान बन गया पांच। अब अपने को फाइंड क्या करना है, then N R, तो एन इंटू are, तो पांच गुणा दस हो जाएगा बेटा फिफ्टी। तो इस सवाल का आंसर अपने पास क्या बन गया फिफ्टी। इस सवाल का अपना आंसर अपने पास क्या बन गया बेटा fifty will be the answer, ठीक है। I hope बच्चों आपका ये सवाल पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा, ठीक है। सो thank you, bye, जय CLC.
Hello students, myself Rajendra Verma, team chemistry. कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद कर रहा हूं आप अपने Math-Chem DTS को अपनी फुल तैयारी के साथ अटेम्प्ट कर रहे हैं। आज मैं आपके साथ आपके सिक्स टेस्ट में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के चैप्टर एल्डिहाइड कीटोन के जो क्वेश्चंस हैं उनको डिस्कस कर रहा हूं। करें शुरू बेटा? ठीक है। सेक्शन ए में आपके पास फर्स्ट क्वेश्चन है, Consider the following reaction. दो रिएक्शन आपके पास है। Which of the following reagent is able to distinguish between the products P and Q? आपको पहले रिएक्शन कंप्लीट करनी है, जो प्रोडक्ट है उनको डिस्टिंग्विश करने में कौन सा रिएजेंट हम यूज करेंगे उसको हमें चेक करना है। तो ये रिएक्शन देखें आप, जब हम यहां पर ये ईस्टर है और ईस्टर का आपको क्या करना है, पहले एल्कलाइन मीडियम में हाइड्रोलाइसिस करना है और फिर प्रोटोनेशन कर देना है। तो जब आप ईस्टर का हाइड्रोलाइसिस करेंगे और हाइड्रोलाइसिस करने के बाद प्रोटोनोलाइसिस उसका कर देंगे तो आपके पास क्या-क्या प्रोडक्ट्स हैं ये देखें। फर्स्ट में आपके पास पहले ओ एन ए बनेगा बेटा, और यहां पर आपको मिलेगा ये इनोल फॉर्म। उसके बाद इसका प्रोटोनोलाइसिस करेंगे तो ये H plus के साथ रिएक्ट कर जाएगा और आपको कंपाउंड देगा एसिटिक एसिड। तो एसिटिक एसिड तो यहां बना हुआ है, एसिटिक एसिड दोनों जगह बना हुआ है। अब ये इनोल फॉर्म में कन्वर्ट, इनोल फॉर्म है, इसको आप टोटोमेराइज करेंगे। जब आप इसको टोटोमेराइज करेंगे तो आपको यहां क्या मिलेगा, कीटोन। तो आपके पास ये क्लियर हो गया कि P क्या है, P एक कीटोन है, ये तो क्लियर हो गया। अब बात करें Q की, ठीक है, ये क्लियर हो गया। P हमें क्या मिल गया, एक कीटोन। अब नेक्स्ट यहां पर हाइड्रोलाइसिस करेंगे, O N A plus O H, तो इसका प्रोटोनोलाइसिस करेंगे तो ये तो OH में कन्वर्ट हो गया, एसिटिक एसिड में प्रॉब्लम नहीं है। यहां पर ये इनोल फॉर्म से कीटो फॉर्म में कन्वर्ट होगा तो आपके पास एक एल्डिहाइड आएगा। तो Q आपके पास क्या है, एक एल्डिहाइड है। P ketone है, Q aldehyde है। आपको क्वेश्चन क्या पूछा है, which of the following reagent is able to distinguish between the products P and Q। P और Q को डिस्टिंग्विश करने के लिए आपके पास कौन सा सूटेबल रिएजेंट है? क्या आप इसमें ल्यूकास रिएजेंट काम में ले सकते हैं? नहीं ले सकते बेटा। Two four D N P, two four D N P दोनों के साथ पॉजिटिव टेस्ट देने वाला है। फेलिंग सॉल्यूशन देखें, फेलिंग सॉल्यूशन इसके साथ पॉजिटिव टेस्ट देगा।
फेलिंग सॉल्यूशन इसके साथ पॉजिटिव टेस्ट देगा और यहां पर नेगेटिव टेस्ट देगा बेटा। सोडियम बाइसल्फाइट, सोडियम बाइसल्फाइट दोनों के साथ पॉजिटिव टेस्ट देने वाला है। तो सुटेबल रिएजेंट आपके पास कौन सा आया बेटा? थर्ड। कौन सा आया बेटा? थर्ड। बात समझ में आ गई? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Which of the following reagents would convert both acetaldehyde and acetone to the corresponding alkane? निम्नलिखित में से कौन सा अभिकर्मक एसिटल्डिहाइड और एसीटोन दोनों को संबंधित एल्केन में परिवर्तित करेगा? बेटा सी डबल बॉन्ड ओ को एल्केन में कन्वर्ट करना है, तो कौन सा रिएजेंट सूटेबल होता है इसके लिए? या तो आप इसके लिए यूज कर सकते हैं क्लीमेंसन रिडक्शन या यूज कर सकते हैं Wolff Kishner reduction. Clemmensen reduction, Wolff Kishner reduction आप यूज कर सकते हैं। तो देखिए यहां पर आपके पास सुटेबल रिएजेंट कौन सा रहेगा? फोर्थ, क्लीमेंसन रिडक्शन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, आपको इसमें चेक करना है फाइनल प्रोडक्ट बी, जो अंतिम उत्पाद बी है आपको उसे चेक करना है। तो देखिए आपके पास क्या है, आपके पास एक बेंजल्डिहाइड है, एक आपके पास एसिटल्डिहाइड है, NaOH है, टेम्परेचर है। तो इसका मतलब हम यहां पर किसकी बात कर रहे हैं? क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन की। किसकी बात कर रहे हैं? क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन की बात कर रहे हैं। तो अपन ऑप्शन देखें तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग ही हमें क्वेश्चन को सॉल्व कर लेना चाहिए। तो आपके पास एक बेंजल्डिहाइड है, एक एसिटल्डिहाइड है, यहां से इसको रिमूव करें आप। टेम्परेचर दिया इसलिए मैं डायरेक्ट क्वेश्चन इसमें प्रोडक्ट को कन्वर्ट बना रहा हूं। बात समझ में आ रही है बेटा? ठीक है, ये आपके पास कंपाउंड ए है। अब इसमें आपको क्या करना है, सोडियम बोरोहाइड्राइड ऐड करना है। सोडियम बोरोहाइड्राइड इस डबल बॉन्ड को रिड्यूस नहीं करेगा, लेकिन इस एल्डिहाइड ग्रुप को अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा। तो जब आप इसमें NaBH4 add करेंगे तो आपको कुछ ऐसा रिजल्ट मिलेगा। ये आपके पास आंसर आएगा। तो ऐसा आंसर कौन सा है बेटा आपके पास? थर्ड। ठीक है, Next, find out X. आपको इसमें एक्स क्या है उसे पता करना है। एक एल्डिहाइड है, एक अल्कोहल है, एक्सेस में ड्राई HCl आपके पास है, तो इस प्रोसेस में आप पहले क्या बनाएंगे, एल्डिहाइड है, अल्कोहल है, पहले हेमी एसिटल बनेगा और वो हेमी एसिटल किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एसिटल में कन्वर्ट हो जाएगा। तो आपको कुछ इस तरह का रिजल्ट मिलेगा, ठीक है, ये आपको रिजल्ट यहां पर मिलने वाला है। बात समझ में आ रही है? एल्डिहाइड है, अल्कोहल है, ड्राई HCl है, तो आपको कौन सा प्रोडक्ट कैसे बनाना है, पहले क्या बनेगा, हेमी एसिटल, उसके बाद आपको क्या मिलने वाला है, एसिटल प्रोडक्ट मिलने वाला है। तो ये मैंने यहां पर डायरेक्ट आपको एक्स बना के दे दिया है। अब इसके लिए आपको एक्स फाइंड आउट करना है, वन टू, तो वन वन डाई एथॉक्सी इथेन बना बेटा, वन वन डाई एथॉक्सी एथेन आपके पास आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट में आइडेंटिफाई स्ट्रक्चर बी, आपको बी क्या है वो पता करना है, ठीक है। तो देखिए स्टार्ट करें इसके अंदर, ये आपके पास एक कीटोन है और यहां पर आपको दे रखा है इथाइलिन ग्लाइकोल। इथाइलिन ग्लाइकोल का क्या यूज है, कार्बोनाइल ग्रुप को प्रोटेक्ट करने में हेल्प करता है ये। अब इनमें से ये कहां पर इजीली अटैक करेगा ये आपको देखना है, कहां पर ये इजीली अटैक करेगा बेटा, इन दोनों में से यहां पर, क्योंकि लेस हिंडर्ड है, ये कैसा है, लेस हिंडर्ड है, तो ये इस ग्रुप को प्रोटेक्ट कर देगा बेटा, जो लेस हिंडर्ड है उस ग्रुप को क्या करेगा, प्रोटेक्ट कर देगा। बात क्लियर हो गई? तो आपको यहां पर जो प्रोडक्ट मिलेगा वो मैं आपको बताता हूं। यहां से इस पोर्शन को रिमूव कर दो, ये रिजल्ट आएगा पहले, ठीक है। किसकी स्ट्रक्चर आ गई अपने पास बेटा? ये ए की स्ट्रक्चर आ गई। अब आपको क्या करना है, अब आपको क्या करना है, इसका लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से रिडक्शन करना और फिर इसका हाइड्रोलाइसिस भी कर देना है। तो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड इसको किसमें कन्वर्ट कर देगा? अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा। किसमें कन्वर्ट कर देगा? अल्कोहल में। और साथ में ये जो है अपने ओरिजिनल कार्बोनाइल ग्रुप में कन्वर्ट हो जाएगा, ओरिजिनल कार्बोनाइल ग्रुप में कन्वर्ट हो जाएगा। चलो देखते हैं, जब आप इसमें लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड ऐड करेंगे और फिर इसका हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो यहां पर रिडक्शन होगा, ये रिडक्शन हो गया, और यहां पर हाइड्रोलाइसिस होकर के जो आपका ओरिजिनल कार्बोनाइल ग्रुप है वो आपको मिल जाएगा। तो ये कंपाउंड आपके पास बी है, ये कंपाउंड आपके पास क्या है? बी है। चलो देखें, हमें बी ही आइडेंटिफाई करना था, तो ये स्ट्रक्चर आप देखें बी की स्ट्रक्चर किसके साथ मैच कर रही है, किसके साथ मैच कर रही है बेटा? ये फोर्थ आंसर के साथ मैच कर रही है, ठीक। What is the product X of the following reaction? एक अभिक्रिया आपको दे रखी है, इसमें आपको X find out करना है। चलो देख लेते हैं हम इसमें रिएक्शन। रिएक्शन को सॉल्व करते समय आपको प्रोडक्ट भी अपने माइंड में रखना है कि हमें प्रोडक्ट कैसा चाहिए, उसी के अकॉर्डिंग देखना होगा। जब आप इसकी रिएक्शन OH नेगेटिव के साथ करवा रहे हैं तो OH नेगेटिव क्या करेगा, यहां से एसिडिक हाइड्रोजन रिमूव करेगा। अब एसिडिक हाइड्रोजन की बात करें तो सबसे ज्यादा एसिडिक तो ये हाइड्रोजन है। अगर मैं इसको इसमें रिमूव करने में हेल्प करूं तो आपके पास कुछ ऐसा रिजल्ट होगा बेटा। अब ये इसके साथ रिएक्ट नहीं कर सकता क्योंकि आप जो ऑप्शन देख रहे हैं उस ऑप्शन में देखें आप डबल डबल रिंग है सिक्स मेंबर्ड, तो अगर मैं इसको यहां से यहां यूज करूंगा तो ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो मुझे इस ऑप्शन को रिजेक्ट करना पड़ेगा, यानी कि मैं इस रिएक्शन को फिलहाल यूज नहीं कर रहा। हमें क्वेश्चन के फॉर्मेट के अकॉर्डिंग इसे सॉल्व करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्या हो सकता है ये देखते हैं अपन, ठीक है। ये नहीं हो सकता। अब अगर मैं यहां से हाइड्रोजन रिमूव करूं और फिर चेक करूं ये रहा। अब यहां से अगर मैं इसको इसके साथ या इसके साथ यूज करता हूं, दोनों सेम है, ये न्यूक्लियोफाइल है और ये इस पर न्यूक्लियोफिलिक एडिशन कंप्लीट करेगा। यहां पर ये बनेगा नेगेटिव चार्ज, फिर ये H plus गेन करेगा क्योंकि हमने यहां पर वाटर रिलीज किया, यहां पर OH, ठीक है। अब जब आप इसे हीट करेंगे तो आपके पास दो ऑप्शन हैं, एक तो ये ऑप्शन है, इसको रिमूव कर लें, ऐसा आंसर बना लें, ठीक है। दूसरा ऑप्शन है आप इस H को रिमूव कर लें, ये भी एक ऑप्शन आपके पास है, ठीक है। आप यहां पर भी डबल बॉन्ड बना सकते हैं। ऑप्शन दोनों आ रहे हैं ना आपके पास, देखें ध्यान से। अब इनमें से आपको कौन सा लेना है वो ऑप्शन देखना पड़ेगा। प्रोडक्ट दोनों हैं लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमें चलना पड़ेगा। चलो ऑप्शन में देखते हैं, और प्रोडक्ट देख लें बेटा अच्छे से, ये दो हैं आपके पास, ठीक है। पेपर में आपके पास ये आंसर दिया हुआ है, ये ऑप्शन नहीं है आपके एग्जाम पेपर में, देखिए आप, ये ऑप्शन नहीं दिया हुआ, ये दिया हुआ है, तो हम इसी को सिलेक्ट करेंगे। बात समझ में आ रही? देखो ध्यान से, ठीक है, इसी के बनने के चांस ज्यादा है, इसके रिस्पेक्ट इसके बनने के चांस ज्यादा है। उसका भी एक रीजन है। ये प्रोसेस जो यहां से हम यहां जो एलिमिनेशन प्रोसेस कर रहे हैं, ये एक्चुअल में ई वन सी बी रिएक्शन है। कौन सा रिएक्शन है? ई वन सी बी रिएक्शन। और ई वन सी बी रिएक्शन में जो आप बीटा हाइड्रोजन लेते हैं वो मोर एसिडिक लेते हैं। तो इस हाइड्रोजन और इस हाइड्रोजन को अगर देखेंगे तो ये वाला हाइड्रोजन मोर एसिडिक होगा बेटा, इसके रिस्पेक्ट ये हाइड्रोजन कैसा है, मोर एसिडिक है। तो आपके पास ये आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो आंसर आ गया आपका आपके पास फर्स्ट। ठीक है, आंसर क्या आ जाएगा, फर्स्ट आ जाएगा। क्लियर है? ये बाई मिस्टेक है, यहां नहीं है बेटा ये, ठीक है, ये बाई मिस्टेक हुआ, आपके एग्जाम में यहां है, ये आपके एग्जाम में यहां पर है ये। तो आपका आंसर कौन सा आ रहा है, फर्स्ट आ रहा था। ठीक है, ये बाई मिस्टेक है, एग्जाम में ऐसा नहीं है, एग्जाम में आपके पेपर में यहां प्रिंट है बेटा। ठीक है, आगे चले। Compound A C four H eight O gives two four D N P derivative and negative iodoform test. एक तो two four D N P, two four D N P यहां पर टू फोर DNP use होगा, इसमें टू फोर डीएनपी नहीं होगा, इसमें टू फोर डीएनपी नहीं होगा, इसमें टू फोर डीएनपी यूज होगा। बात समझ में आई? अब इसके बाद नेगेटिव आयोडोफॉर्म टेस्ट, ऋणात्मक आयोडोफॉर्म परीक्षण बेटा। अब इनमें से इनमें से नेगेटिव आयोडोफॉर्म टेस्ट होना चाहिए, तो ये तो पॉजिटिव आयोडोफॉर्म टेस्ट देगा, ये देखो ये तो पॉजिटिव आयोडोफॉर्म टेस्ट देगा, तो आपके पास आंसर क्या चला गया, फोर्थ आंसर। आंसर क्या गया बेटा आपके पास, फोर्थ आंसर चला गया। ठीक है, बात समझ में आ गई? आगे चले, next question, which of the following does not give Cannizzaro reaction. निम्न में से कौन सा कैनिजारो अभिक्रिया नहीं देता है? कैनिजारो रिएक्शन के लिए क्या आप, आपको चाहिए? Absence of alpha hydrogen, absence of alpha hydrogen. यहां पर एब्सेंट है, यहां पर अल्फा हाइड्रोजन एब्सेंट है, यहां पर भी अल्फा हाइड्रोजन एब्सेंट है, ठीक है, यहां भी अल्फा हाइड्रोजन एब्सेंट है, लेकिन ये जो थर्ड है इसमें एक बहुत अच्छा लीविंग ग्रुप है बेटा, इसलिए इसमें कैनिजारो रिएक्शन पॉसिबल नहीं है। ठीक है, कैसे नहीं है देखो, जब आप कैनिजारो रिएक्शन करवाएंगे तो हाइड्राइड इसमें ये इस पर अटैक करेगा हाइड्रोक्साइड, ठीक है, तो CCl3 CO negative H OH, अब ये गुड लीविंग ग्रुप होने की वजह से यहां से ये रिलीज हो जाएगा, जबकि कैनिजारो रिएक्शन के लिए क्या होना चाहिए था, हाइड्राइड ट्रांसफर होना चाहिए था। तो आपका आंसर क्या चला जाएगा बेटा, थर्ड। आंसर क्या चला जाएगा आपका, थर्ड। ठीक, नेक्स्ट देखें, आयोडोफॉर्म टेस्ट है। आयोडोफॉर्म टेस्ट है तो आयोडोफॉर्म टेस्ट यहां पर आपको क्या देगा बेटा answer, O N A plus C H I three. A yellow precipitate है तो आपके पास ये ए है और ये आपके पास बी है। आयोडोफॉर्म टेस्ट हो गया। अब यहां पर आपको दिया है कि बी में आप H plus add करें और इसे हीट करेंगे। जब आप इस बी में H plus add करेंगे, जब आप इसमें H plus add करेंगे तो ये कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा, और इसे टेम्परेचर भी दिया हुआ है, तो ये आपके पास क्या है, बीटा कीटो एसिड है बेटा। बीटा कीटो एसिड क्या करेगा, डीकार्बोक्सिलेशन, यहां से CO2 release हो जाएगी, डीकार्बोक्सिलेशन। समझ में आ रही बेटा? पहले आयोडोफॉर्म टेस्ट रिएक्शन हमने करवा दी, एक येलो प्रेसिपिटेट ए बना, एक compound B sodium salt, compound B में H plus add करेंगे, प्रोटोनेशन हो गया बेटा, ये बीटा कीटो एसिड बना। बीटा कीटो एसिड को जब आप हीट करेंगे तो डीकार्बोक्सिलेशन कंप्लीट होगा और आपको प्रोडक्ट मिलेगा C। ये प्रोडक्ट कौन सा आ गया आपके पास, C। अब आपको यहां पर देखना है A is C H three I नहीं बेटा, सी एच आई थ्री है, C H I three, C H I three, यहां पर देखो सी एच आई थ्री है, सी एच आई थ्री है, और C ये है, ये रहा C, ये C है। तो आंसर सेकंड और थर्ड दोनों को मिला करके क्या चला गया जाए बेटा, फोर्थ। आंसर क्या आएगा आपके पास, फोर्थ आंसर आ जाएगा। ठीक।
Next ketone KCN HCl, कौन सा रिएक्शन होगा ये? न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। कीटोन में कौन सा रिएक्शन रहता है? न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन रहता है। तो जब आप इसमें न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन कंप्लीट करवाएंगे तो आपको यहां पर मिलेगा CN OH, nucleophilic addition reaction हो गया बेटा आपके पास। ये कंपाउंड ए बन गया, ठीक है। आपको चेक करना है A and X, A and X आपको चेक करना है। तो पहले हम ए चेक कर लेते हैं, ये ए नहीं है, ये भी ए नहीं है और ये भी ए नहीं है, तो आंसर यही बच गया, फिर तो कुछ बचा ही नहीं, फिर तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं रही। अब आपको एक्स लेना है, एक ऐसा रिएजेंट लेना है जो CH2NH2 बनाता हो। इसका मतलब मुझे क्या करना होगा, इसका रिडक्शन करना होगा। रिडक्शन करेगा, करेंगे तो CH2NH2 बनेगा। क्या मिलेगा? CH2NH2। Cyanide का जब आप रिडक्शन करते हैं तो आपको मिलता है प्राइमरी अमाइन, लेकिन अगर आप साइनाइड के लिए स्टीफन रिएक्शन करवाते हैं तो उस केस में आप फाइनल आंसर कहां तक पहुंचते हैं? एल्डिहाइड तक पहुंचते हैं, ठीक है। और अगर आपको साइनाइड का हाइड्रोलाइसिस बोला जाए तो साइनाइड का कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस होता है तो कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है, और अगर साइनाइड का पार्शियल हाइड्रोलाइसिस होता है तो प्रोडक्ट क्या रहता है? एमाइड रहता है। तो यहां पर आपके पास जो रिड्यूसिंग एजेंट है वो चेक करना है, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, बिल्कुल okay, third answer. Consider the following reaction, निम्नलिखित अभिक्रिया पर विचार कीजिए। बेटा ये आपके पास कैसी रिएक्शन है, ध्यान से देखो, इसमें अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, यहां पर भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, और आपको कॉन्सेंट्रेटेड NaOH दिया हुआ है, तो कैसी रिएक्शन होगी बेटा ये? दोनों डिफरेंट है, अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, क्रॉस कैनिजारो रिएक्शन हो गई, क्रॉस कैनिजारो रिएक्शन हो गई बेटा। इसके अंदर आपको फाइनल प्रोडक्ट आइडेंटिफाई करने हैं, अंतिम उत्पाद आपको देखने हैं। तो क्रॉस कैनिजारो रिएक्शन में हम क्या चेक करते हैं? पहले कैनिजारो रिएक्शन में क्या चेक करते हैं? टू मोल्स आप एल्डिहाइड का यूज करते हैं, विदाउट अल्फा हाइड्रोजन एल्डिहाइड होना चाहिए। उसके बाद वन मोल ऑक्सीडाइज होगा और जो सेकंड मोल है आपके पास वो रिड्यूस हो जाएगा, ठीक है। ऑक्सीडेशन से आपको मिलेगा सॉल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड और रिडक्शन से आपको मिलेगा अल्कोहल। जब हम बात करते हैं क्रॉस कैनिजारो रिएक्शन की, तो आपको इस पर फोकस रखना है कि जो मोर रिएक्टिव एल्डिहाइड होगा वो ऑक्सीडाइज होगा और जो लेस रिएक्टिव एल्डिहाइड होगा वो रिड्यूस हो जाएगा। यहां पर हमारे पास जो एल्डिहाइड है ये एरोमेटिक है, ये एलिफेटिक है, तो aromatic aldehyde is always less reactive as compare to aliphatic aldehyde.
तो ये लेस रिएक्टिव है, ये मोर रिएक्टिव है। मोर रिएक्टिव क्या होगा? ऑक्सीडाइज होगा। तो आपको क्या करना है, HCHO का ऑक्सीडेशन करना है। तो आपको यहां पर, और ये पोटेशियम सॉल्ट में कन्वर्ट होने वाला है, और उसके बाद H plus add करोगे वापिस आपको क्या मिलेगा बेटा? और जो लेस रिएक्टिव है ये तो आपने क्या कर दिया, ऑक्सीडाइज कर दिया, और जो लेस रिएक्टिव है उसको रिड्यूस कर दो, C six H five C H two O H, ये आपने इसको क्या कर दिया, रिड्यूस कर दिया। बात समझ में आ रही है? तो ये आपके पास आंसर आना चाहिए, ये और ये। कौन सा आंसर आएगा? फोर्थ। कौन सा आंसर आएगा बेटा? फोर्थ। बात समझ में आ रही है? क्रॉस कैनिजारो रिएक्शन में जो मोर रिएक्टिव एल्डिहाइड है उसको ऑक्सीडाइज कर दो और जो लेस रिएक्टिव एल्डिहाइड है उसे रिड्यूस कर दो। Which of the following compound is not formed by hydration of alkyne? Hydration of alkyne करना है, एल्काइन का जलयोजन करना है, और आपको पूछा जा रहा है कौन सा यौगिक इससे नहीं बनता, कौन सा यौगिक इससे नहीं बनता। तो बेटा एल्डिहाइड आप देखें, एल्काइन में जब आप क्या करवाते हैं, हाइड्रेशन करवाते हैं एल्काइन में, तो इसका जब आप हाइड्रेशन करवाएंगे, हाइड्रेशन कहां कैसे होता है, डाइल्यूटेड H2SO4 और साथ में आपको लेना होता है HgSO4 alkyne के केस में। तो जब आप इसका रिएक्शन करवाते हैं तो पहले इनोल फॉर्म जनरेट होता है, इनोल फॉर्म से कीटो फॉर्म बन जाएगा। अगर मैं इसके बाद इसके सेकंड होमोलॉग की बात करूं, ये सेकंड होमोलॉग है, इसमें अगर मुझे वाटर ऐड करना है सेम कंडीशन में, तो मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग एडिशन करना पड़ेगा बेटा। तो C S three C O H double bond C H two ऐसा कुछ रिजल्ट रहेगा, और ये इनॉल फॉर्म टोटोमेराइज होगा तो ये कीटोन बनेगा। मतलब आप एल्काइन से सिर्फ और सिर्फ क्या बना सकते हैं, एक ही एल्डिहाइड बना सकते हैं, एक ही एल्डिहाइड बना सकते हैं, और वो ये है, बाकी कोई एल्डिहाइड नहीं बना सकते। तो उन्हें पूछा है which of the following compound is not formed पूछा है, तो आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, फर्स्ट आंसर आ जाएगा। ठीक, Which of the following compound gives red PPT, precipitate red बनना चाहिए when heated with Fehling solution. अब फेलिंग सॉल्यूशन के साथ रेड प्रेसिपिटेट कौन बनाने वाला है? एलिफेटिक एल्डिहाइड, एरोमेटिक एल्डिहाइड ऐसा नहीं करेगा, कीटोन भी ऐसा नहीं करेगा। तो ये पॉजिटिव टेस्ट देगा, ये नेगेटिव टेस्ट देगा, ये भी नेगेटिव टेस्ट देगा और ये भी नेगेटिव टेस्ट देगा। आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? फर्स्ट। ठीक, ये तो जस्ट कॉन्सेप्ट बेस्ड सिंपल सा क्वेश्चन। यहां पर आप देखें क्या रिएक्शन है, अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, 50% KOH है, रिएक्शन कैसी हो गई ये? कैनिजारो रिएक्शन। अब आपसे पूछा जा रहा है rate determining step of the reaction, अभिक्रिया के वेग निर्धारक पद में कैनिजारो रिएक्शन में रेट डिटरमाइनिंग स्टेप कौन सा होता है? हाइड्राइड ट्रांसफर। कौन सा होता है बेटा? हाइड्राइड ट्रांसफर। तो हाइड्राइड ट्रांसफर आपके पास कौन सा रखा है? फोर्थ आंसर। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, आपके पास क्या रिएक्शन है, ध्यान से देखो बेटा। हाइड्रेजीन, उसके बाद KOH, इथाइलिन ग्लाइकोल मीडियम का काम कर रहा है, एक आपको टेम्परेचर भी प्रोवाइड करवा रखा है। तो ये वाली कंडीशन एक तो आपके कौन सी रिएक्शन करवाने वाली है, वॉल्फ किश्नर रिडक्शन करवाएगी बेटा ये। और वॉल्फ किश्नर रिडक्शन में ये ग्रुप यहां से रिमूव हो जाएगा, ये यहां पर और यहां पर क्या ऐड हो जाएंगे, दो हाइड्रोजन ऐड हो जाएंगे। फिर एक चीज और देखें, यहां पर अल्कोहलिक मीडियम में KOH दे रखा और साथ में टेम्परेचर है, अल्कोहलिक मीडियम है, KOH और साथ में टेम्परेचर है, तो यहां पर डीहाइड्रोहेलोजिनेशन भी होगा। क्या होगा? डीहाइड्रोहेलोजिनेशन। तो यहां से हम डीहाइड्रोहेलोजिनेशन भी करेंगे तो डबल बॉन्ड भी बनाएंगे, तो आपके पास कुछ ऐसा रिजल्ट आना चाहिए, तो ये आंसर आ जाएगा फोर्थ। यहां पर होगा Wolff Kishner reduction, C double bond O group किसमें कन्वर्ट हो जाता है, सी एस टू ग्रुप में, और ये कंडीशन डीहाइड्रोहेलोजिनेशन को फेवर कर रही है, और डीहाइड्रोहेलोजिनेशन जब आप करवाएंगे तो आपके पास ये आंसर आ जाएगा। ठीक, इनकी रिएक्शन से क्या बनने वाला बेटा आपके पास, यहां पर आपके पास जो प्रोडक्ट बनेगा उसको देख लेते हैं। ये, ये यहां से इस पर अटैक करेगा और ये रिमूव होगा, ऐसे ही तो होगा बेटा ये, ठीक है। तो मैं इसको डायरेक्ट आपको ऐसे कर देता हूं, नेगेटिव NH OH H, ठीक है। और यहां पर कौन सा चार्ज आ गया, पॉजिटिव चार्ज आ गया। अब ये H plus को रिलीज कर देगा और ये प्रोटॉन में ऊपर ट्रांसफर कर देता हूं, OH NH OH, ठीक है। अब यहां पर ये तो हो गया आपके पास एडिशन प्रोडक्ट, और इसके बाद एक एलिमिनेशन रिएक्शन हो जाएगी इसमें और ये ऑक्सिम फॉर्मेशन हो जाएगा। तो पहले एडिशन होता है, बाद में एलिमिनेशन होता है, प्रोडक्ट क्या बना इसमें, ऑक्सिम प्रोडक्ट बना। आइडेंटिफाई करेक्ट स्टेटमेंट, सही कथन पहचानना है। X is hydrazone, hydrazone नहीं है बेटा, ऑक्सिम है, गलत। X is formed by addition elimination, बिल्कुल करेक्ट। X की फॉर्मेशन आपने कौन सी रिएक्शन से की है, एडिशन एलिमिनेशन प्रोसेस से की है बेटा, ठीक है। X can show geometrical isomerism, गलत हो गया। X can show optical isomerism, ये भी गलत हो गया। आंसर क्या जाएगा आपका, second. Which of the following has maximum boiling point, किसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा, क्वथनांक सबसे ज्यादा किसमें होगा बेटा, क्वथनांक सबसे ज्यादा किसमें होगा? एक ईथर है, एल्डिहाइड, कीटोन, एल्केन। ईथर है, एल्डिहाइड, कीटोन और एल्केन। अपने को भी पता है कि एल्केन में तो वीक वान डर वाल्स फोर्स होता है, उसके बाद ईथर में डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन है, तो dipole dipole attraction aldehyde ketone में भी है, लेकिन डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन स्ट्रॉन्ग किसमें है, एल्डिहाइड कीटोन में स्ट्रॉन्ग है, ईथर में कम है। अब एल्डिहाइड कीटोन की बात करें तो डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन किसमें ज्यादा होगा, कीटोन में ज्यादा होगा। किसमें ज्यादा होगा, कीटोन में ज्यादा होगा। तो जो बॉइलिंग पॉइंट आपके पास ऑर्डर रहेगा वो रहेगा बेटा जी कीटोन में, फिर एल्डिहाइड में, फिर ईथर में और लास्ट में इसमें। तो यहां पर डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन हाईएस्ट है, तो ये आपके पास आंसर थर्ड आ जाएगा। In which of the following reaction aldehyde और कीटोन डज not form, ऐसी कौन सी रिएक्शन है इसमें एल्डिहाइड कीटोन बनता ही नहीं है, एल्डिहाइड कीटोन बनता ही नहीं है। चलो देखें ये कौन सी रिएक्शन है बेटा, ये देखो ये क्यूमीन है, ऑक्सीजन H2SO4 की कंडीशन दे रखी है, तो याद करो आप फिनॉल चैप्टर में ट्रांसफर हो जाओ। किसमें ट्रांसफर हो जाओ आप? फिनॉल चैप्टर में ट्रांसफर हो बेटा। फिनॉल का फॉर्मेशन है, methods of preparation of phenol from cumene, from cumene. तो जब आप क्यूमीन से फिनॉल बनाते हैं तो जो फाइनल आंसर आपके पास आता है वो एक तो होता है फिनॉल, अच्छा इसके साथ साथ यहां पर एसीटोन भी होता है बेटा, होता है ना एसीटोन, तो एसीटोन तो बन रहा है। आपसे पूछा है एल्डिहाइड और कीटोन डज not form, ये तो बन रहा है, तो ये तो आंसर इसका नहीं हो सकता, ठीक है। आगे देखें तो ये तो आंसर नहीं हो सकता, ये तो नहीं ले सकते, बन गया। ये कौन सी रिएक्शन है? रोजेनमुंड रिडक्शन है, और रोजेनमुंड रिडक्शन से आपको एल्डिहाइड मिलता है। रोजेनमुंड रिडक्शन आपको किसका प्रिपरेशन करके देगा? एल्डिहाइड का, ठीक है। ये कह रहा है डज not form होना चाहिए, तो ये भी हमारे पास आंसर नहीं हो सकता बेटा। थ्री डिग्री अल्कोहल को कॉपर के साथ हीट करते हैं, थ्री डिग्री अल्कोहल को अगर हम कॉपर के साथ हीट करेंगे तो डिहाइड्रेशन प्रोसेस होगा, और डिहाइड्रेशन प्रोसेस से एल्कीन बनेगा। तो यहां पर आपको क्या मिलने वाला है? एल्कीन मिलने वाला है, जो एल्डिहाइड कीटोन नहीं है। तो सी ऐसा रिएक्शन है जहां पर आपको एल्डिहाइड कीटोन नहीं मिलेगा, तो आपका आंसर क्या चला गया बेटा? सी, सेकंड आंसर आ गया, ठीक। Which product is formed when benzene carbaldehyde, benzene carbaldehyde is treated with concentrated KOH? Benzene carbaldehyde को जब कॉन्सेंट्रेटेड KOH के साथ आप ट्रीट करेंगे तो आपको कौन सी रिएक्शन मिलेगी? कैनिजारो रिएक्शन। कौन सी रिएक्शन मिलेगी? कैनिजारो रिएक्शन। तो इस कैनिजारो रिएक्शन में आपको क्या करना है, वन मोल को आप ऑक्सीडाइज कर दें और वन मोल को आप रिड्यूस कर दें। सो सिंपल, ये आंसर्स आएंगे आपके पास। आप देख लो इसमें से ऐसा कौन सा आंसर आ रहा है आपके पास। हम्म, सेकंड आंसर आ रहा है, ठीक है। Formal acetaldehyde, Grignard reagent, water add किया है, इस प्रोसेस में आपको क्या मिलेगा? टू डिग्री अल्कोहल। क्या मिलेगा बेटा? टू डिग्री अल्कोहल मिलेगा। ठीक है, याद करो फॉर्मेल्डिहाइड में ग्रिग्नार्ड रिएजेंट ऐड करने के बाद हाइड्रोलाइसिस करवाते हैं वन डिग्री अल्कोहल। अदर कोई एल्डिहाइड है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से ट्रीट करवा के आप हाइड्रोलाइसिस करवाते हैं टू डिग्री अल्कोहल, और कीटोन को यूज करते हैं इस प्रोसेस में तो आपको मिलता है थ्री डिग्री अल्कोहल। रिवाइज हो गया। ये कंपाउंड ए है, ठीक है। अल्कोहल, अल्कोहल को एसिड की प्रेजेंस में हीट करेंगे तो आपको क्या मिलेगा बेटा? टू डिग्री अल्कोहल है, टू डिग्री अल्कोहल है ये, तो आपको यहां पर एल्कीन मिल जाएगी। क्या मिल जाएगी बेटा आपको? एल्कीन मिल जाएगी। डिहाइड्रेशन प्रोसेस, कौन सा प्रोसेस हो गया? डिहाइड्रेशन प्रोसेस हो गया बेटा। अब बी में आपको क्या करना है? हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन करना, हाइड्रोबोरीकरण ऑक्सीकरण करना है। एल्कीन में हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन अगर करते हैं और अनसिमेट्रिक एल्कीन हो तो आपको क्या करना है? एंटी मार्कोनिकॉफ रूल को फॉलो करके वहां पर वाटर का एडिशन कर देंगे। तो इसमें एच बी ओ करवा रहा हूं मैं, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन। ये आपके पास कंपाउंड सी है। अब आपसे क्या पूछा है? Compound A and C, compound A and C, compound A and C, इनमें क्या रिलेशन है बेटा? कैसे है? आइडेंटिकल है क्या? नहीं है, पोजिशनल आइसोमर है। क्या है ये? पोजिशनल आइसोमर है, स्थिति समावयवी है, बिल्कुल सही है। Which is the most suitable reagent for the following conversion? निम्नलिखित रूपांतरण के लिए कौन सा अभिकर्मक सर्वाधिक उपयुक्त? आप देखें करना क्या है, डबल बॉन्ड का किसी तरह से कुछ भी रिएक्शन में रोल नहीं है, अनअफेक्टेड फॉर्म में प्रेजेंट है, डबल बॉन्ड पर कोई इफेक्ट नहीं होना चाहिए, तो फोर्थ ऑप्शन तो बेचारा पहले ही कैंसिल हो गया, क्योंकि K M N O four double bond पर ऑक्सीडेशन करता है, ये तो रिजेक्ट हो गया। ये आपके पास एल्डिहाइड है और कार्बोक्सिलिक एसिड बन रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। क्या हो रहा है? ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो ये भी रिजेक्ट हो गया, रिडक्शन प्रोसेस है। ये आयोडोफॉर्म टेस्ट इसके अंदर नहीं है, ये भी रिजेक्ट हो गया। आंसर क्या आया बेटा आपके पास? Tollens reagent. Tollens reagent double bond पर किसी तरह से कोई इफेक्ट नहीं डालता है बेटा, ठीक है। Double bond remains unaffected in the presence of Tollens reagent.
Consider the following reaction, निम्नलिखित अभिक्रिया पर विचार करें। हम्म, चलो देखते हैं। अल्कोहल है, H plus है, टेम्परेचर है, आपको कौन सा प्रोसेस याद आना चाहिए? Dehydration of alcohol. कौन सा? डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल आपको आना चाहिए। डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल में इंटरमीडिएट कौन सा बनता है बेटा? कार्बोकेटाइन। कार्बोकेटाइन इंटरमीडिएट है, तो हमें इसमें रीअरेंजमेंट भी करके देखना पड़ेगा। चलो देख लेते हैं। इसके अंदर आपको जो यहां पर ये कार्बोकेटाइन मिलेगा और इसको अगर मैं रीअरेंज करता हूं तो मुझे ऐसा कार्बोकेटाइन मिलेगा, ठीक है। और इसके बाद यहां से मैं हाइड्रोजन को रिमूव कर दूंगा, ये आ गया अपने पास कंपाउंड X। आपसे पूछा है identify structure of final product पूछा है बेटा। अब आगे कौन सा प्रोसेस है? Reductive ozonolysis. Reductive ozonolysis में आप एल्डिहाइड कीटोन बना पाते हैं। चलो देखते हैं। यहां पर इसको रिमूव करेंगे, यहां पर इसको रिमूव करेंगे, दोनों जगह ऑक्सीजन ऐड कर देंगे, यहां भी दोनों जगह आप क्या करेंगे, ऑक्सीजन को ऐड कर देंगे। तो अपर पोर्शन क्या दे रहा है देखें तो जरा, अपर पोर्शन आपको दे रहा है ऐसा रिजल्ट और लोअर पोर्शन आपको क्या दे रहा है, कुछ ऐसा रिजल्ट। ये आपके पास रिजल्ट्स हैं, ठीक है। देखो इसमें कहां से आ रहा आंसर, देखो फर्स्ट में ऐसा कुछ बन रहा है क्या, देखो ध्यान से, नहीं देखो ध्यान, ये स्ट्रक्चर ध्यान रखनी है बेटा। सेकंड में भी नहीं है, थर्ड को चेक करें तो थर्ड आंसर आ जाए। कौन सा आंसर आ जाए बेटा आपके पास, थर्ड आंसर आ जाए। क्लियर? पहले क्या किया आपने, डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल, बाद में क्या कर दिया, reductive ozonolysis. The reagent with which both this and reacts easily, ठीक है। ये आपके पास एक एरोमेटिक एल्डिहाइड है और ये एरोमेटिक एल्डिहाइड नहीं है, बेंजीन रिंग है, लेकिन हम इसको एरोमेटिक एल्डिहाइड नहीं कहेंगे। रिएक्ट इजीली पूछा है, आसानी से क्रिया कर सकता है। फेलिंग सॉल्यूशन इसके साथ रिएक्ट नहीं करता। दोनों में से कोई भी आयोडोफॉर्म टेस्ट शो नहीं करने वाला है। दोनों टॉलन रिएजेंट शो करें, टॉलन रिएजेंट के साथ दोनों ही इजीली रिएक्ट करेंगे, दोनों के दोनों टॉलन रिएजेंट के साथ क्या करेंगे, इजीली रिएक्ट करेंगे।
प्रोडक्ट ए पूछा है बेटा आपसे, प्रोडक्ट ए कंडीशन देखें आप ध्यान से क्या है। Product A gives Cannizzaro reaction, product A gives Cannizzaro reaction, यानी कि प्रोडक्ट ए आपके पास ऐसा होना चाहिए जिसमें अल्फा हाइड्रोजन ना हो, ठीक है। फाइंड आउट, अब इसको देखो, फाइंड आउट ग्रुप एक्स, इस ग्रुप के लिए क्वेश्चन मार्क है। एक्स क्या ले यहां पर कि आपको एक ऐसा प्रोडक्ट मिल जाए जो क्या शो करता हो, कैनिजारो रिएक्शन शो करता हो। तो अगर मैं यहां पर इस ऑप्शन को यूज करता हूं और इसमें DIBAL H H two O condition लगाता हूं, DIBAL H H two O condition लगाता हूं, तो ये ईस्टर को किसमें कन्वर्ट कर देगा बेटा, एल्डिहाइड में कन्वर्ट कर देगा, और ये कैनिजारो रिएक्शन दे रहा है, तो आंसर ये आ रहा है। सी एच थ्री लेने से कुछ भी नहीं होने वाला, सी एच ओ लेने से भी कुछ नहीं होने वाला। इसकी बात करें अब, अगर आपके माइंड में ये आ रहा है, ठीक है, तो C H two C O C L अगर आप लेंगे यहां पर तो C H two C H O बनेगा और इसमें अल्फा हाइड्रोजन है, कैनिजारो रिएक्शन की बात मैं नहीं कर सकता यहां पर, तो आंसर कौन सा जाएगा, फर्स्ट जाएगा। C S three C H two C triple bond C H, water addition करना है आपको इसके अंदर, क्या करना है, water addition according to Markovnikov rule. ये वाटर एडिशन कर रहे हैं हम इसके अंदर अकॉर्डिंग टू मार्कोनिकॉफ रूल। उसके बाद इसमें आइसोमेराइजेशन करना है, यानी कि आइसोमेराइजेशन इसमें कौन सा होगा, टोटोमेरिज्म होगा बेटा इसके अंदर। ये प्रोडक्ट बन गया, ये एक्स है। अब पूछा क्या आपसे, IUPAC name of X and type of isomerism. Isomerism तो पता लगे टोटोमेरिज्म, आप आईयूपीएसी नेम और देख लेते हैं, but one ene two ol, but one ene two ol बेटा आपके पास, ठीक है, but one ene two ol और साथ में क्या है आपके पास, टोटोमेरिज्म है, तो but one ene two ol, but one ene two ol चलावयवता साथ में आ रही है, ठीक है, फर्स्ट आंसर।
Which of the following ketone can not be prepared by Friedel Craft reaction? ऐसे कौन से कीटोन हैं जिनको आप फ्रेडल क्राफ्ट रिएक्शन से नहीं बना सकते हैं? अब देखिए, अगर मुझे ये चाहिए तो मैं क्या करूंगा, OCH3 इसका एसिटाइलेशन कर दूंगा, एनहाइड्रस एल्यूमिनियम क्लोराइड लूंगा तो ये प्रोडक्ट मुझे मिल जाएगा। तो पहला तो आप कीटोन बना पा रहे हैं, ठीक है। दूसरे की बात करें, सेकंड ऑप्शन में यहां अगर मैं CH3 use करूंगा तो भी फ्रेडल क्राफ्ट रिएक्शन हो जाएगी। सेकंड ऑप्शन भी आपके पास कीटोन बनाने वाला है। Can not पूछा आपसे, ठीक है, ये ध्यान रखना है। तो फर्स्ट आपका आंसर नहीं हो सकता क्योंकि प्रिपेयर कर रहा हूं, सेकंड आपके पास आंसर नहीं हो सकता। थर्ड की बात करें, थर्ड में अगर मैं यहां पर ऐड करता हूं NO2, यहां क्या ऐड करता हूं मैं NO2, तो ये फ्रेडल क्राफ्ट रिएक्शन शो नहीं करेगा। नाइट्रोबेंजीन फ्रेडल क्राफ्ट रिएक्शन शो नहीं करता है। तो इसका मतलब है आपके पास आंसर क्या आ जाएगा, थर्ड आंसर आ जाएगा, ठीक। Which of the following is least reactive towards nucleophile? नाभिक स्नेही के प्रति न्यूनतम क्रियाशील पूछा है बेटा। अपने को पता है न्यूक्लियो एल्डिहाइड कीटोन में मेन रिएक्शन कौन सी है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन। अब इसमें आपको क्या चेक करना होता है, aldehyde more reactive, ketone less reactive. क्यों? क्योंकि एल्डिहाइड में क्राउड मिनिमम है और कीटोन में क्राउड ज्यादा है। जब अपन बात करें एल्डिहाइड और उसके अदर होमोलॉग्स में, तो जैसे जैसे आप एल्डिहाइड में कार्बन ऐड करते चले जाएंगे, एक तो क्राउड इंक्रीज होगा, दूसरा कार्बन ऐड, ऐड करने से प्लस आई इफेक्ट इंक्रीज होगा, जो रिएक्टिविटी क्या कर देगा, डिक्रीज कर देगा। सेम प्रोसेस कीटोन के साथ है। अगर मैं एलिफेटिक को एरो, एलिफेटिक को एरोमेटिक के साथ कंपेयर कर रहा हूं तो aliphatic carbonyl compound will be more reactive as compare to aromatic carbonyl compound. ऐसा क्यों है? एरोमेटिक कंपाउंड में जो बेंजीन रिंग है वो कार्बोनाइल कार्बन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को डिक्रीज करता है। चलो यहां देखते हैं, तो एल्डिहाइड्स मोर रिएक्टिव है, आपसे क्या पूछा है, लीस्ट रिएक्टिव पूछा है बेटा। तो एल्डिहाइड तो इसमें से हटा दो, एल्डिहाइड हटा दो इसमें से। कीटोन, ये एलिफेटिक कीटोन है, ये एरोमेटिक कीटोन है। एलिफेटिक कीटोन मोर रिएक्टिव होता है, एरोमेटिक कीटोन लेस रिएक्टिव होता है, तो ये भी आपका आंसर नहीं होगा। तो लीस्ट रिएक्टिव कौन सा बचा बेटा आपके पास, फर्स्ट आंसर, ठीक है। The reaction by which benzaldehyde cannot be prepared. ऐसी कौन सी रिएक्शंस है इनमें से जिससे आप बेंजल्डिहाइड नहीं बना पाओगे, बेंजल्डिहाइड नहीं बना पाओगे। देखें यहां पर बेंजल्डिहाइड बन सकता है क्या? नहीं बनेगा बेटा, इसमें तो बेंजीन बन जाएगी ना, डीकार्बोक्सिलेशन हो जाएगा, बेंजीन बन जाएगी। इसमें बन जाएगी, बेंजीन बन जाएगी इसके अंदर, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। बेंजल्डिहाइड आ जाएगा, ठीक है। ये नहीं बनाया जा सकता है। आंसर क्या आ गया? फर्स्ट। ये तो इटार्ड रिएक्शन है, बेंजल्डिहाइड बना देगा। रोजनमुंड रिडक्शन है, बेंजल्डिहाइड बना देगा। गैटरमान कोच रिएक्शन है, बेंजल्डिहाइड बना देगा। तो ये, ये और ये तीनों ही नेम रिएक्शन है, इटार्ड रिएक्शन, रोजनमुंड रिडक्शन और गैटरमान कोच रिएक्शन। इन तीनों से ही क्या बनेगा? बेंजल्डिहाइड। इसमें क्या बनेगा? Benzene. Acetaldehyde reacts with NaOH to form. बेटा एसिटल्डिहाइड की जब आप NaOH से रिएक्शन करोगे, आप देखो ध्यान से क्या आपके पास आंसर है। हाइड्रोक्सी कार्बोनाइल कंपाउंड है। क्या है? हाइड्रोक्सी कार्बोनाइल कंपाउंड है। तो यहां पर आपसे एल्डोल रिएक्शन की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? एल्डोल रिएक्शन की बात कर रहे हैं बेटा। CH3, जब आप एल्डोल रिएक्शन की बात करेंगे, इसमें प्रोटॉन ऐड कर दें, alpha beta, beta hydroxy carbonyl compound बनता है। क्या बनता है? बीटा हाइड्रोक्सी कार्बोनाइल कंपाउंड बनता है। कब? जब एल्डोल रिएक्शन की बात होती है। और जब आप एल्डोल कंडेंसेशन की बात करते हैं तो alpha beta unsaturated carbonyl compound बनता है। अब ये देखें ये आंसर कहां पर है आपके पास, ये अल्फा ये बीटा, आंसर कौन सा आ गया बेटा? सेकंड आंसर है, ठीक। The compound A, B and C in the reaction sequence are, आपसे A, B, C तीनों पूछे हैं बेटा। तो ये कौन सी रिएक्शन हो गई, कौन सी रिएक्शन हो गई आपके पास? ये आयोडोफॉर्म टेस्ट, बिल्कुल सही, आयोडोफॉर्म टेस्ट रिएक्शन हो गई। इस आयोडोफॉर्म रिएक्शन टेस्ट में अगर आपके पास जो रिजल्ट आएगा वो होगा O N A plus C H I three. अब कंपाउंड ए ये है या ये है, ये कैसे पता लगेगा? यहां पर आपको हिंट दिया है A is yellow precipitate, A पीला अवक्षेप है, तो आपके पास ये कंपाउंड ए है, ठीक है। अब इसमें आप सिल्वर ऐड करेंगे तो C H triple bond C H बनेगा कंपाउंड बी, और इसका जब आप वाटर एडिशन करेंगे तो फाइनल आंसर कौन सा आएगा? एसिटल्डिहाइड इथेनल। तो क्या पूछा है? A iodoform, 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 iodoform. B क्या है? एसिटाइलिन, एसिटाइलिन। सी क्या है आपके पास? एसिटल्डिहाइड, एसिटल्डिहाइड। आंसर क्या आ गया आपके पास? सेकंड आंसर। ठीक बेटा, ये रिएक्शन देखो क्या है, identify correct statement. Carbonyl compound, alcohol, और यहां पर आप देखें product is formed by elimination reaction. नहीं, प्रोडक्ट की रिएक्शन, प्रोडक्ट कौन से प्रोसेस से बना रहे हो बेटा आप इसके अंदर? H plus इसको प्रोटोनेट करेगा, इसके बाद यहां पर अल्कोहल अटैक करेगा। ये तो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन है। कौन सी रिएक्शन है? न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन है। HCl is used to increase nucleophilicity of this. ना ना ना, ये भी आंसर नहीं है। HCl ने क्या किया? HCl ने क्या किया? इसकी इलेक्ट्रोफिलिसिटी को इंक्रीज कर दिया। क्या कर दिया? इसकी इलेक्ट्रोफिलिसिटी को इंक्रीज कर दिया, इलेक्ट्रॉन स्नेहिता को बढ़ा दिया। एसिटोल भी नहीं है। आंसर कौन सा आ गया बेटा इसमें? फोर्थ आंसर आ गया। तो यहां पर इस HCl का क्या रोल है? कार्बोनाइल कार्बन की इलेक्ट्रोफिलिसिटी को इंक्रीज करता है, इलेक्ट्रॉन स्नेहिता को बढ़ाता है। इसका इस, ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि एक्चुअली अल्कोहल क्या है, एक स्ट्रांग न्यूक्लियोफाइल नहीं है, यहां पर एक वीक न्यूक्लियोफाइल है। तो हम इसकी इलेक्ट्रो न्यूक्लियोफिलिसिटी को तो नहीं इंक्रीज कर सकते, इसकी न्यूक्लियोफिलिसिटी को इंक्रीज नहीं कर सकते, लेकिन हम इस कार्बोनाइल कार्बन की इलेक्ट्रोफिलिसिटी को इंक्रीज कर सकते हैं। टू डिग्री अल्कोहल कॉपर के साथ हीट करेंगे, कीटोन बनेगा। कौन सा प्रोसेस? डिहाइड्रोजिनेशन। कौन सा प्रोसेस? डिहाइड्रोजिनेशन। और इसमें जब आप अमाइन यूज करेंगे, प्राइमरी अमाइन, तो कौन सा प्रोसेस होगा? Addition elimination process. Addition elimination process जब आप इसमें कंप्लीट करवाएंगे तो ये ऐसा कंपाउंड बनाएगा आपके पास। ठीक है, ये कम, ये यहां पर प्रिंटिंग थोड़ी सी मिस्टेक है बेटा, ये ये यहां पर ए है बेटा, ठीक है, ये थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक है, आपके पेपर में ये ए है, ये बी है। आपसे पूछा है product B in the above reaction, उपरोक्त अभिक्रिया में उत्पाद बी कौन सा है? तो ये कौन सा बनना है बेटा? शिफ बेस। क्या बना है आपके पास? शिफ बेस बना है, शिफ क्षारक बना है, ठीक। पीसीसी क्या करेगा? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप ध्यान से। पीसीसी क्या करेगा? पीसीसी ये थ्री डिग्री अल्कोहल है, ये टू डिग्री अल्कोहल है। पीसीसी टू डिग्री अल्कोहल को ऑक्सीडाइज करके किसमें कन्वर्ट कर देगा? कीटोन में कन्वर्ट कर देगा। ये कीटोन में कन्वर्ट करेंगे, अपने पास ये एक्स होगा, और जब आप इसमें लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड ऐड करेंगे तो इसका रिडक्शन हो जाएगा, ये वाई आएगा। आंसर कौन सा आ जाएगा? सेकंड आंसर आ जाएगा, ठीक। A carbonyl compound reacts with HCN OH to form a cyanohydrin, which on hydrolysis form a racemic mixture of alpha hydroxy acid. Carbonyl compound is, बेटा रेसेमिक मिक्सचर इस रिएक्शन में तभी बन सकता है जब आपके पास कंपाउंड में कायरल सेंटर डेवलप हो जाए। कंपाउंड में क्या हो जाए? कायरल सेंटर डेवलप हो जाए। कायरल सेंटर डेवलप करने की मैं बात करूं तो फर्स्ट की अगर मैं बात करूंगा, इसको ऐड करने के बाद तो OH CN आएगा बेटा, ये कहीं कोई इसके अंदर सेंटर नहीं है। इसका अगर मैं हाइड्रोलाइसिस करूंगा, देखें किसी तरह से कोई कायरल सेंटर नहीं है, फर्स्ट आंसर आपके पास नहीं होगा, ठीक है। अब अगर मैं यहां पर C2H5 लेकर के सेकंड ऑप्शन की बात करूं, C2H5 लेकर के सेकंड ऑप्शन की बात करूं तो एक कायरल सेंटर डेवलप हो रहा है। थर्ड ऑप्शन अगर हम लेंगे तो कायरल सेंटर डेवलप नहीं होगा क्योंकि दोनों साइड में क्या आएगा? CH3 आएगा। फोर्थ ऑप्शन लेंगे तो दोनों साइड में क्या आएगा? C2H5 आएगा। तो आंसर क्या आ गया बेटा आपके पास? Second answer. बात समझ में आ रही है इसमें क्या हुआ? आपको वो कंपाउंड लेना है जिस पर हाइड्रोजन साइनाइड की रिएक्शन से कायरल सेंटर डेवलप होता है। अब उसके अकॉर्डिंग आपका आंसर क्या आया? सेकंड।
C double bond O को सी एस टू में कन्वर्ट करने का प्रोसेस कौन करता है? या तो करता है क्लीमेंसन रिडक्शन और या क्या करता है आपके पास वॉल्फ किश्नर रिडक्शन। एक और रिएजेंट आप ले सकते हैं H I and red phosphorus. यहां क्या दे रखा है आपको, ये दे रखा है, तो आंसर क्या चला जाएगा, फोर्थ। ठीक है, ये मत कर देना बेटा इसके अंदर, इसकी रिएक्शन जब करवाओगे, ये तो हाइड्रोजन है, ये तो सिर्फ ये प्रोडक्ट बना के छोड़ देगा, ये तो इतना ही बना के, ये दे हाइड्रोजन दिया है बेटा, हाइड्रोजन दिया है तो आपको प्रोडक्ट क्या मिलेगा, हाइड्रोजोन मिलेगा। प्रोडक्ट कैसा होना चाहिए था, सी एस टू होना चाहिए था, इसलिए आंसर क्या जाएगा, फोर्थ जाएगा। इस रिएक्शन को देखो ध्यान से, क्या हो रहा है, यहां पर ऑक्सीडेशन हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है, और इस ऑक्सीडेशन से आपको जो इंटरमीडिएट मिल रहा है वो O C O C S three मिल रहा है, फिर O C O C S three मिल रहा है। ये है कंपाउंड ए आपके पास। और जब हम इसका क्या करेंगे, हाइड्रोलाइसिस करेंगे, तो हाइड्रोलाइसिस करने से हमें यहां पर मिलेगा एल्डिहाइड प्लस एसिटिक एसिड, ये हाइड्रोलाइसिस से मिलेगा, तो ये कंपाउंड हो जाएगा बी हमारे पास। अब आप चेक करें, ए is benzylidene diacetate, बिल्कुल सही है, सही कथन ही पूछना पूछा था आपसे, तो ये आंसर आ गया। ए is benzylidene diacetate, बिल्कुल सही है। बी गिव्स पैरानाइट्रोबेंजल्डिहाइड, पैरानाइट्रो नहीं बनेगा, ये मेटा डायरेक्टिंग होता है। The reaction is Etard, ये इटार्ड रिएक्शन नहीं है बेटा। B is benzaldehyde, sorry A is benzaldehyde, A benzaldehyde नहीं है, ए बेंजल्डिहाइड नहीं है, तो आंसर क्या आ गया आपके पास, first answer. C S three C S two C N, C N को किसमें कन्वर्ट किया इन्होंने, एल्डिहाइड में। सी एन को एल्डिहाइड में कन्वर्ट करना है तो आपको क्या यूज करना चाहिए, या तो S N C L two H C L और उसके बाद हाइड्रोलाइसिस, स्टीफन रिडक्शन, या फिर डाइबोल एच यूज कर सकते हो, दोनों में से किसी को भी यूज कर सकते हो। तो डाइबोल एच यूज कर सकते हैं, ठीक है, स्टीफन रिडक्शन भी आप यूज कर सकते हो। तो आंसर कौन सा चला गया बेटा आपके पास, फोर्थ आंसर चला गया। कौन सा आंसर आया, फोर्थ, ठीक है।
इसमें ग्रिग्नार्ड रिएजेंट यहां पर अटैक करेगा तो फाइनली आपके पास ये रिजल्ट आएगा ए, ठीक है। अब इसमें concentrated H two S O four add करेंगे आप, तो कौन सा प्रोसेस हो जाएगा? डिहाइड्रेशन। कौन सा प्रोसेस हुआ बेटा इसमें? डिहाइड्रेशन प्रोसेस होगा। ये डिहाइड्रेशन के आंसर हैं। आपको बताना है मेजर, मेजर यहां कौन सा बनता है? Saytzeff product, more substituted alkene. First answer, कौन सा आंसर आ जाएगा बेटा? फर्स्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। Which of the following has hemi acetal structure? Hemi acetal संरचना किसमें है बेटा? आप देखें इसके अंदर हेमी एसिटल कौन सा है। ये तो आपके पास एसिटल है, ये कीटल स्ट्रक्चर है, ये आपके पास है हेमी एसिटल, ठीक। हेमी एसिटल का फॉर्मेशन कैसे होता है? जब आप अल्कोहल की रिएक्शन किससे करवाते हैं? एल्डिहाइड से, एचसीएल गैस की प्रेजेंस में, ठीक। यहां पर आपके पास कौन सी रिएक्शन हो गई? एल्डोल कंडेंसेशन। एल्डोल कंडेंसेशन है बेटा, तो एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन को मैं डायरेक्ट बना लेता हूं यहां पर, ये तो डायरेक्ट बन जाती है ना। जब कंडेंसेशन की बात आती है तो आप इसे डायरेक्ट लिख सकते हैं। यहां से वाटर को रिलीज करो, C S three, C H two, C H, double bond, C, C S three and C H O, ये एल्डोल कंडेंसेशन प्रोडक्ट आ गया। अब आपको क्या करना है? रिडक्शन करना है। H two nickel C double bond C को भी रिड्यूस करेगा और एल्डिहाइड को भी रिड्यूस करेगा। सी डबल बॉन्ड सी और एल्डिहाइड दोनों को रिड्यूस करेगा बेटा ये। तो रिजल्ट क्या रहेगा? ये रिजल्ट रहेगा। सब रिडक्शन हो गया कंप्लीट। आपसे पूछा है आईयूपीसी नेम ऑफ बी, जो बी बन रहा है उसका आईयूपीसी नाम पूछा है बेटा। तो one two three four five, two methyl pentane one ol, two methyl pentane one ol, two methyl pentane one ol, third answer आ जाएगा, ठीक।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बेटा आपके पास क्या दे रखा है इसके अंदर, डाइब्रोमाइड हाइड्रोलाइसिस। जब आप डाइब्रोमाइड का हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो आपको जो रिजल्ट यहां मिलेगा वो कुछ ऐसा मिलेगा जिसमें से वाटर मॉलिक्यूल हम बाहर कर देंगे, तो ये सी एच ओ बन गया बेटा, यहां पर एक हाइड्रोजन ऑलरेडी है, तो ये कंपोनेंट ए आ गया ये, ठीक है। अब इसका क्या करना है, नाइट्रेशन करना है। ये ग्रुप कौन सा होता है, मेटा डायरेक्टिंग होता है, तो इसकी मेटा पोजीशन पर नाइट्रेशन करवा दो तो आंसर क्या आ जाएगा, सेकंड आंसर आ जाएगा। C H O group is meta directing due to its minus M effect, ठीक। ये कौन सी रिएक्शन दिखाई दे रही है आपको, हैलोफॉर्म रिएक्शन। कौन सी रिएक्शन है, हैलोफॉर्म रिएक्शन है। तो जब हैलोफॉर्म रिएक्शन आपके पास है तो इसको रिमूव कर देते हैं, आपके पास जो रिजल्ट्स होंगे वो कुछ इस तरह के होंगे, C H C L three halo, ये कौन सी रिएक्शन है, हैलोफॉर्म रिएक्शन ना, देखो हैलोफॉर्म रिएक्शन से आपको ये प्रोडक्ट मिलेंगे। अब देखो इनमें से कौन सा आंसर आएगा आपके पास, ये आंसर नहीं हो सकता, ये आंसर नहीं हो सकता, ये तो दोनों सेम है, यहां गड़बड़ है, देखो ये नहीं हो सकता बेटा, ये नहीं हो सकता है, C H three C L नहीं बनेगा, C H C L three बनेगा, ठीक है। आंसर आ गया थर्ड, हैलोफॉर्म रिएक्शन। कौन सा reaction, haloform reaction. Acetone and hydroxyl amine, acetone है बेटा, हाइड्रोक्सिल अमाइन है, इसको रिमूव करेंगे ये तो बनेगा, ठीक है। Product can show geometrical isomerism, बेटा यहां पर एमी है, एसीटोन है बेटा, ये एसीटोन है ये, तो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो नहीं करेगा। प्रोडक्ट is oxime, oxime है क्या प्रोडक्ट, बिल्कुल सही है, ऑक्सिम है ये, ये कौन सा प्रोडक्ट है, ऑक्सिम प्रोडक्ट है। तो product, product is formed by substitution, substitution नहीं, कौन से प्रोसेस से बनता है, एडिशन एलिमिनेशन प्रोसेस से बनता है। Product contains one pi bond and two lone pair, pi bond तो वन है लेकिन लोन पेयर आपके पास कितने हैं बेटा, थ्री लोन पेयर हैं, टू लोन पेयर नहीं, थ्री लोन पेयर हैं। तो आंसर क्या आ गया, सेकेंड। रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस, टू मॉलिक्यूल और एल्डोल कंडेंसेशन, क्या करवा दें आप इसका, एल्डोल कंडेंसेशन करवा दें बेटा। जब आप इसका एल्डोल कंडेंसेशन करवाएंगे तो आपको इसको रिलीज करना है, कुछ ऐसे आंसर को सर्च करना है। कौन सा आंसर आ जाएगा बेटा, देखो ध्यान से, फर्स्ट, ठीक, पहले रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस, बाद में आपको क्या करना है, एल्डोल कंडेंसेशन। यहां पर ये कौन सी रिएक्शन है, कैनिजारो रिएक्शन, कैनिजारो रिएक्शन, ठीक है। तो कैनिजारो रिएक्शन है, कैनिजारो कैनिजारो रिएक्शन कौन सी होती है, डिस्प्रपोर्शनेशन भी होती है, विषमानुपातन भी होती है। तो आंसर आ जाएगा आपके पास फोर्थ। ऐसा क्यों बोला मैंने डिस्प्रपोर्शनेशन, क्योंकि इसके एक मॉलिक्यूल का ऑक्सीडेशन हो रहा है और उसी एल्डिहाइड के दूसरे मॉलिक्यूल का क्या हो रहा है, यहां पर रिडक्शन हो रहा है, ठीक है। तो ये आपके पास सेक्शन ए के जो क्वेश्चन हैं वो मैंने आपसे डिस्कस कर लिए। आपको उम्मीद है आपके डाउट्स के जो आंसर हैं वो मिल गए होंगे। अच्छा करो बेटा, पढ़ते रहो, ठीक है। अब मैं आपको इसके अंदर इसके नेक्स्ट सेक्शन पर लेके चलता हूं, जो कि न्यूमेरिकल वैल्यू इंटीजर टाइप आपके पास रहता है। करें शुरू। Number of chiral centres in compound A. तो पहले तो कंपाउंड ए की बात करेंगे हम। इसकी रिएक्शन से आपको क्या मिलने वाला है बेटा जी, एल्डिहाइड से क्या मिलेगा, टू डिग्री अल्कोहल। क्या मिलेगा, टू डिग्री अल्कोहल। ये कायरल सेंटर है, ये एक कायरल सेंटर है, ये भी एक कायरल सेंटर है। तो नंबर ऑफ कायरल सेंटर आपसे पूछा था, नंबर ऑफ कायरल सेंटर कितने आपके पास, थ्री। कायरल सेंटर का मतलब sp3 hybridise centre और उसके साथ क्या अटैच होने चाहिए, फोर डिफरेंट ग्रुप्स अटैच होने चाहिए। How many nitrogen atoms of semicarbazide can form semicarbazone? Semicarbazide के कितने नाइट्रोजन परमाणु सेमीकार्बेजोन बना सकते हैं? तो बेटा आपको जब ये रिएक्शन करवाई जाती है तो हमें ये ध्यान रखना है कि ये लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करेगा, कोई काम का नहीं है। ये लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करेगा, कोई काम का नहीं है। सिर्फ एक ही नाइट्रोजन बचा बेटा इसमें, एक ही नाइट्रोजन आपके पास ऐसा है जो किसका फॉर्मेशन करेगा, सेमी कार्बेजोन का। तो इसका न्यूमेरिकल वैल्यू आंसर कितना आया, 1। एक ही नाइट्रोजन यूज होगा, ठीक है। ये दोनों क्यों नहीं यूज हो रहे, लोन पेयर में, इनके लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। How many statements are correct, कितने कथन सत्य हैं? C double bond O, C double bond O bond has larger dipole moment than this, correct. इसकी तुलना में इसका डाइपोल मोमेंट ज्यादा होता है, ये तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। Aldehyde can be, aldehyde can be distinguished from ketone by 2,4-DNP. Aldehyde को 2,4 कीटोन से विभेदित कर सकते नहीं, नहीं कर सकते, नहीं कर सकते, नहीं कर सकते बेटा, क्योंकि 2,4-DNP aldehyde भी शो करता है और 2,4-DNP test ketone भी शो करता है। All aldehydes give positive test with Fehling solution, गलत। सारे के सारे एल्डिहाइड फेलिंग सॉल्यूशन के साथ पॉजिटिव टेस्ट नहीं देते हैं। Carbonyl compounds give nucleophilic addition reaction, बिल्कुल सही है। कार्बोनिल यौगिकों में नाभिक स्नेही योगात्मक अभिक्रिया होती है, ये बिल्कुल सही है। तो आपके पास इंटीजर वैल्यू कितनी आ गई, 2। How many statements are correct पूछा था, कितने कथन सत्य है पूछा था। How many reagents can be used to distinguish, इन दोनों में आपको डिस्टिंग्विश करना है कौन से रिएजेंट, कितने रिएजेंट आप इसमें यूज कर सकते हो। आयोडोफॉर्म टेस्ट, ये टेस्ट इसके लिए काम आ जाएगा, इसके लिए काम नहीं आएगा। टोलेन टेस्ट इसके लिए काम आ जाएगा, इसके लिए काम में नहीं आएगा। फेहलिंग टेस्ट इसके लिए काम आ जाएगा, इसके लिए काम नहीं आएगा। टू फोर डी एन पी दोनों में काम आएगा, इसलिए बेकार है हमारे लिए। सोडियम बाइसल्फाइड दोनों में काम आने वाला है, ये भी काम नहीं आएगा। तो इंटीजर वैल्यू कितनी हुई बेटा, 3। आयोडोफॉर्म टेस्ट इसके लिए काम आ जाएगा, डिस्टिंग्विश हो जाएगा। टॉलेन टेस्ट इसके लिए डिस्टिंग्विश कर देगा, फेलिंग टेस्ट इसके लिए आ जाएगा। बात समझ में आई? इंटीजर वैल्यू कितनी आई बेटा, 3। ठीक है। The number of compounds that can be prepared by intramolecular aldol condensation, अंतःअणुक aldol संघनन द्वारा कितने यौगिक बनाए जा सकते हैं? जब आप एल्डोल कंडेंसेशन करते हैं किसी भी टाइप का, तो जो फाइनल आंसर है वो क्या रहता है, alpha beta unsaturated carbonyl compound. अब आपको यही चेक करना है, इसके रिस्पेक्ट ये अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड है, ये अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड है, ये अल्फा बीटा गामा है, इसके रिस्पेक्ट ये अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड है, इसके रिस्पेक्ट ये अल्फा बीटा गामा है, इसको यूज नहीं कर सकते। तो 1 2 3 इंटीजर वैल्यू क्या आ गई बेटा आपके पास, 3 वैल्यू आ गई।
In how many reactions it is possible to form a new carbon carbon bond? ऐसी कौन सी रिएक्शन है जहां पर आपको नया कार्बन कार्बन बॉन्ड फॉर्मेशन दिखाई देगा? एल्डोल रिएक्शन में new carbon carbon bond formation होता है, बिल्कुल सही है। फ्रेडल क्राफ्ट रिएक्शन में भी होता है, ये भी सही है। क्लीमेंसन रिडक्शन, क्लीमेंसन रिडक्शन में new carbon carbon bond formation नहीं होता है। राइमर टीमान रिएक्शन में ऐसा होता है, वुड्स रिएक्शन में भी ऐसा होता है, स्टीफन में ऐसा नहीं होता है। How many reactions possible to form new carbon carbon? तो 1 2 3 4, इंटीजर वैल्यू कितनी आ गई बेटा? 4 इंटीजर वैल्यू आ गई। चार ऐसी रिएक्शन है जहां पर आप नए कार्बन कार्बन बॉन्ड फॉर्मेशन को स्टडी करते हैं। How many compounds will give positive Tollens test? कितने यौगिक ऐसे हैं जो धनात्मक टॉलेन परीक्षण देते हैं? ये शो करेगा। कौन सी स्ट्रक्चर है इसके अंदर? हेमी एसिटल स्ट्रक्चर है। ये भी पॉजिटिव टेस्ट देगा। Alpha hydroxy ketone, aldehyde positive देगा, कीटोन नहीं देगा। टॉलेन टेस्ट है, एरोमेटिक एल्डिहाइड भी आ जाएगा। इसके अंदर देखो ये कौन सी रिएक्शन है, ये कौन सा रिएजेंट बना बेटा? हेमी एसिटल बना है। तो 1 2 3 4 5, इंटीजर वैल्यू कितनी आ गई? 5 आ गई। ठीक। The number of compound that will not show enolization, यौगिकों की संख्या जो इनोलीकरण नहीं दर्शाते हैं, इनोलाइजेशन नहीं दिखाएंगे बेटा। देखो यहां पर तो इनोलाइजेशन पॉसिबल है, नहीं वाले पूछे आपसे, इसमें नहीं होगा, क्योंकि अगर आपने इसका इनोल बनाया तो वो एंटी एरोमेटिक हो जाएगा। इसमें भी पॉसिबल नहीं है, इस हाइड्रोजन को आप यूज नहीं कर सकते, ब्रिज हेडेड कार्बन से अटैच हाइड्रोजन इनोलाइजेशन में पार्टिसिपेट नहीं करता है बेटा। ये भी टोटोमेराइजेशन नहीं शो करने वाला है, ये तो करेगा, एक ये भी नहीं करने वाला। तो 1 2 3 4, इंटीजर वैल्यू कितनी आ गई आपके पास? 4 आ गई। ठीक है। The number of reactions which will produce aldehyde, ऐसी कौन सी रिएक्शन है जो आपको एल्डिहाइड बना के देगी? ये तो कीटोन बनाएगी, C S three C O C S three answer आएगा इसमें तो। यहां पर एस एन एच सी एल है, तो CH2NH2 primary amine बनाएगी। एनहाइड्रस CrO3, chromium trioxide आपको दे रखा है, एनहाइड्रस, ये ऑक्सीडेशन करेगा, बिल्कुल सही है। CH3 CHO, और ये ऑक्सीडेटिव है तो यहां पर आपको मिलेगा CH3COOH plus CO2। तो आपसे पूछा था number of reaction which will produce aldehyde. Aldehyde कितनी रिएक्शन में बन रहा है? एक ही रिएक्शन में बन रहा है बेटा, ठीक। How many of the given compounds react with acetone to form this bond? आपको एसीटोन के साथ रिएक्शन करवा करके ये बॉन्ड बनाना है, ये वाला। तो सीधी सी बात है, यहां पर क्या होना चाहिए, ये कंपाउंड होना चाहिए। Z की वैल्यू चेंज हो सकती है, तो आप इसको यूज कर सकते हो, इसको यूज कर सकते हो, इसको यूज कर सकते हो, इसको यूज नहीं। कितनी इंटीजर वैल्यू आई? 3। अमोनिया डेरिवेटिव रिएक्शन कौन सी है बेटा? ये आपके अमोनिया डेरिवेटिव के साथ जो एडिशन एलिमिनेशन प्रोसेस कंप्लीट होता है। Reductive ozonolysis, number of chiral products, chiral उत्पादों की संख्या पूछी है आपसे। तो यहां से इसको रिमूव करेंगे, ऑक्सीजन ऑक्सीजन, इसको रिमूव करेंगे, ऑक्सीजन ऑक्सीजन, इसको रिमूव करेंगे, ऑक्सीजन ऑक्सीजन। देखें क्या क्या प्रोडक्ट आ रहा है। एक प्रोडक्ट आ रहा है CH2O, एक आपके पास प्रोडक्ट आ रहा है बेटा जी CHO, एक आपके पास प्रोडक्ट है CHO और एक लास्ट में प्रोडक्ट है CH2O। अब आपको देखना है कायरल प्रोडक्ट्स, ये नहीं है, ये दोनों सेम है, ये भी नहीं है, ये हो जाएगा, ये नहीं है, तो इंटीजर वैल्यू क्या आ गई आपके पास 1, ठीक है। Find out value of A plus B. A किसको इंडिकेट कर रहा है? नंबर ऑफ ऑक्सीजन एटम्स, और बी है number of chiral atoms in product. तो पहले प्रोडक्ट बनाना पड़ेगा, उसके अकॉर्डिंग सोचेंगे रिएक्शन कौन सा है, ऑक्सीडेटिव ओजोनोलाइसिस। तो हम जब इसको यहां से, इसको यहां से रिमूव करेंगे तो यहां पर हाइड्रोजन है, तो अगर डबल बॉन्ड के साथ कार्बन पर हाइड्रोजन है तो कार्बोक्सिलिक एसिड बनेगा, और हाइड्रोजन नहीं है तो क्या बनता है, कीटोन बनता है। तो मैं इसको यहां पर कीटोन बना सकता हूं, यहां पर कीटोन बना सकता हूं, यहां पर मुझे कार्बोक्सिलिक एसिड बनाना पड़ेगा और यहां पर भी मुझे कार्बोक्सिलिक एसिड बनाना पड़ेगा। तो ए की वैल्यू आपके पास हो जाएगी सिक्स, सिक्स ऑक्सीजन एटम। और नंबर ऑफ कायरल की बात करें तो आपके पास बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी टू, तो टोटल वैल्यू कितनी हो जाएगी बेटा एट। समझ में आ गई बात? The number of compound showing Cannizzaro reaction. Cannizzaro reaction कौन कौन से कंपाउंड शो कर सकते हैं? ये शो करेगा, ये शो नहीं करेगा, ये भी शो नहीं करेगा, ये शो करेगा, ये भी शो नहीं करेगा। तो दो ही कंपाउंड ऐसे हैं जो कैनिजारो रिएक्शन को शो करेंगे। ठीक है। How many compounds are more reactive than, इससे मोर रिएक्टिव पूछा है बेटा आपसे। रिएक्शन कौन सी? Nucleophilic addition reaction aromatic aldehyde से। तो एरोमेटिक एल्डिहाइड से जो भी एलिफेटिक एल्डिहाइड है वो सारे मोर रिएक्टिव होंगे। तो पहले अपन एलिफेटिक एल्डिहाइड की बात कर लेते हैं। ठीक है। अब कीटोन तो लेस रिएक्टिव होगा, इसमें इसका माइनस एम इफेक्ट है, माइनस एम इफेक्ट क्या करेगा? रिएक्टिविटी को इंक्रीज करने में हेल्प करेगा, तो ये भी आंसर आ जाएगा। इंटीजर वैल्यू क्या आ गई आपके पास? फाइव। ठीक है। How many compounds can not be prepared by Clemmensen reduction of ketone? Ketone के क्लीमेंसन अपचयन से नहीं बनाए बेटा। कीटोन के क्लीमेंसन अपचयन से अगर आपको बनाना है तो मतलब कंपाउंड में CH2 प्रेजेंट होना चाहिए, CH2 प्रेजेंट होना चाहिए, उसके दोनों साइड में कार्बन होने चाहिए। ठीक है। तो इथेन का फॉर्मेशन आप नहीं कर सकते, मीथेन का फॉर्मेशन आप नहीं कर सकते, ब्यूटेन का फॉर्मेशन कर सकते हैं, ब्यूटेन का फॉर्मेशन कर सकते हैं क्योंकि ब्यूटेन में ये देखो CH2 है, ब्यूटेन का फॉर्मेशन हो सकता है, प्रोपेन का फॉर्मेशन हो सकता है, ये देखो प्रोपेन का फॉर्मेशन हो सकता है, नियोपेंटेन, नियोपेंटेन का फॉर्मेशन नहीं होगा क्योंकि नियोपेंटेन में कहीं पर भी CH2 नहीं है। साइक्लोपेंटेन, साइक्लोपेंटेन का फॉर्मेशन हो जाएगा, सब CH2 है, तो वन, ठीक है, टू एंड थ्री, तो आपके पास इंटीजर वैल्यू कितनी आ गई बेटा? थ्री आ गई। ठीक है, बात समझ में आ गई।
मैं उम्मीद कर रहा हूं आपको आपके डाउट्स के सॉल्यूशन मिल गए होंगे। अच्छी मेहनत के साथ लगे रहें, एग्जाम को देते रहें। जितने अच्छे से तैयारी करेंगे, जितनी मेहनत से, जितनी लगन से आप तैयारी करेंगे, सफलता आपके उतनी ही पास आती चली जाएगी। Thank you. जय CLC.